नमस्कार, मैं Anupam Tripathi, hello and welcome. और आज हमारे साथ एक स्पेशल गेस्ट हैं, Musafir Cafe, October Junction, Masala Chai, शर्तें लागू जैसी बेस्ट सेलर किताबों के लेखक Divya Prakash Dubey जी। तो चलिए दुबे जी से करते हैं बातचीत। इनकी नई किताब आई है Ibnebatuti, और उसके बारे में जानेंगे और भी इनके सफर के बारे में, इनके पूरे लेखन के बारे में। तो चलिए दिव्य प्रकाश जी को जोड़ते हैं।
नमस्ते अनुपम, बहुत बहुत धन्यवाद बुलाने के लिए और ये मौका देने के लिए और बातचीत करने के लिए आपके साथ। जो लोग नए देख रहे हैं उनको मैं बता दूं कि हम लोगों ने बहुत अच्छा वीडियो शूट किया था बनारस में, और अभी तक की मेरी सब, सबसे अच्छी मेमोरी है वीडियो शूट किया आपके साथ ही। और इसके बाद उसको लिंक को शेयर भी कर देंगे उसको।
<laughs> हमारी जरूर जरूर शेयर कर देंगे। और हमारी खुशनसीबी है कि आज हम आपसे बात कर पा रहे हैं। और जितने लोग भी हमसे जुड़े हैं सबका स्वागत है। और आप हम दिव्य जी के लेखन के बारे में, उनकी जो नई किताब आई है, जो पुरानी किताबें हैं, हर चीज़ के बारे में, सारे पहलुओं के बारे में बातचीत करेंगे। तो सर शुरू करें?
बिल्कुल सर, बताएं बताएं।
<coughs> अच्छा, अ, सबसे पहला तो मैं जो ये नई किताब आई है Ibnebatuti, तो इसके बारे में जानने की बड़ी उत्सुकता है।
हम्म।
मैंने तो ऑर्डर की है, अभी मेरा पहुंचा नहीं है पार्सल, <laughs> तो मैं भी बड़ा उत्सुक हूँ इसको पढ़ने के लिए।
हाँ, नहीं। हम्म।
तो इस किताब के बारे में कुछ बताइए हमें।
तो सर इसमें किताब का तो ऐसा है कि जैसे हो क्या रहा था, मेरे पे बड़े सारे इल्ज़ाम लगते थे कि आप ये केवल लड़का लड़की की प्रेम कहानियां लिखते हो, और बहुत सारे लोग ये भी बोलते थे कि नहीं यार केवल कॉलेज कैंपस के लिखते हो, जबकि मैंने कॉलेज कैंपस की ऐसी कोई किताब अभी तक तो नहीं लिखी है, एक, एक कहानी लिखी थी। तो जो Ibnebatuti है कहानी, ये इस बार मैंने कहा अब लड़का लड़की की लव स्टोरी बहुत हो गई, एक माँ और बेटे की जो प्यार होता है उनके बीच में उसकी कहानी लिखनी चाहिए। और माँ और बेटे भी ऐसे वैसे नहीं, आ, वो ऐसे कि जो, जो एक लड़का है मतलब 20 साल का, और वो अपनी माँ से कितना प्यार करता है, किस हद तक प्यार करता है, तो उस बात की कहानी जिसके फादर नहीं है, वो सिंगल मदर है। तो मुझे लगा कि ऐसा इस, इस जैसे हम लोग जब भी माँ को देखते हैं तो हम लोग देखते हैं ना कि त्याग की प्रतिमूर्ति है, और दुनिया में जो अच्छे अच्छे विशेषण हो सकते हैं वो माँ के साथ हम लगाते हैं और बहुत इज्जत से हम बात करते हैं। लेकिन मुझे ये लगा कि जैसे माँ होने का जो बोझ है वो बहुत ज़्यादा है, हम लोगों को थोड़ा फ्रेश तरीके से देखना चाहिए माँ को, और वो जो फ्रेश तरीके से देखना है वो Ibnebatuti में देखा गया। अब वो नाम क्यों रखा गया Ibnebatuti, उसकी कहानी भी बड़ी ऐसी है कि मैं चूंकि किताब लिखने के बाद भी वो ढूंढ ही रहा था कि वो क्या चीज़ हो जो उसको समेट पाए, और Ibnebatuti जैसे इस वजह से भी आया नाम कि हर परिवार के, हर घर के कई सारे लोग ऐसे होते हैं, हर कई सारे घरों में ऐसा होता है ना कि उस घर के एक शब्द होते हैं कुछ एक, जो उस घर ने ढूंढे होते हैं। जैसे हर हर घर में कुछ एक शब्द ऐसे होते हैं। तो मुझे लगा कि यार ये एक ऐसे ही जो शब्द है मेरे लिए ना, वो टेक्निकली शब्द उर्दू में सही हो या ना हो, बात ये थी कि वो सुनाई अच्छा पड़ता हो। जैसे मोगैम्बो अच्छा सुनाई पड़ता है, गब्बर अच्छा सुनाई पड़ता है, थोड़ा अलग सुनाई पड़ता है। जैसे आप किसी को बोलोगे Ibnebatuti तो बोलेगा नहीं नहीं इब्ने बतूता होता है ना। तो वो एक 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 अलग चीज जो सुनाई पड़ती है उसको लेके ये रखा गया और वो वहां पे Ibnebatuti फिट हो रही थी। इनफैक्ट किताब में जो उसका पर्पज है वो ये है कि जैसे उसकी माँ जो है लड़के की, राघव अवस्थी की जो शालू अवस्थी माँ है, वो Ibnebatuti उनको अपने कॉलेज के दिनों में Ibnebatuti बोलते थे लोग। तो मेरा आइडिया ये था कि Ibnebatuti इसलिए बोलते थे क्योंकि जैसे नॉर्मली होता है कि लड़कियां जब कॉलेज में होती हैं तो कहती हैं कि हम दुनिया घूमेंगे, हम हम यहाँ चले जाएंगे, हम वहाँ चले जाएंगे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा होता है कि जो लोग सोचते हैं कि पूरी दुनिया घूमेंगे वो कभी एक शहर नहीं छोड़ पाते। तो वो जो ट्रेजेडी थी उसको निकाल के लाने के लिए कि आप सोचो कि जो ये सोचता हो दिन रात की जिस उस, उसका जो प्रेमी हो उसने उसका नाम रखा हो कि तुम्हारे तो पैर में चक्कर लगाए और तुम तो कभी एक जगह रुकती नहीं हो, एक इब्ने बतूता थे और एक तुम Ibnebatuti हो, और वो Ibnebatuti वो शहर ही ना छोड़ पाए बीस साल, ऐसा श्राप लग जाए। तो इसीलिए जो माँ है उसमें और जो उसको प्यार से वो बोलते हैं तो वही वो Ibnebatuti नाम वहां पे आया। और मेरी कोशिश यही है कि हर जो हमारी सोसाइटी में माएँ हैं वो एक कहीं ना कहीं उनमें भी एक Ibnebatuti का एलिमेंट है, तो वो ढूंढ पाए लोग, हम लोग उसको पकड़ पाए, तो इसलिए ये रखा गया। और अभी जैसा रिस्पॉन्स है मुझे लग रहा है कि ठीक ही चल गया है वो, मतलब काम गलती से ही सही ठीक हो ही गया है मतलब।
नहीं, मेरा अगला सवाल इसी पे था सर आ, कि आपके किताबों के नाम बड़े रोचक होते हैं, जैसे October Junction, Musafir Cafe, शर्तें लागू, वो आपका ऑडिबल है, पिया मिलन चौक, तो जितनी भी आपकी किताबें हैं वो बड़े इंटरेस्टिंग नाम होते हैं।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो ये नाम का खोजने के पीछे का प्रोसेस कैसे होता है, मतलब ये नाम लाते कहाँ से हैं आप?
सो, ना, नाम खोजने का ऐसा है कि जितना मुश्किल या आसान किताब लिखना होता है मेरे लिए नाम खोजना उतना ही ज्यादा मुश्किल हो जाता है कई बार। जैसे मैं एक किस्सा सुनाता हूँ, Masala Chai जब आई थी तो Masala Chai के तमाम नाम पे परमुटेशन कॉम्बिनेशन हुआ। असल में देखिए मैं, मैंने कोशिश यही की है शुरू से भी कि कुछ ना हिंदी में कुछ नया करें हम लोग। और जो जैसे हिंदी या अंग्रेजी में भी बहुत सारी किताबें जब आती थी तो उनके नाम ऐसे होते थे कि फलाना एवं अन्य कहानियां, वो चाहे खुशवंत सिंह की किताब आए, चाहे रस्किन बॉन्ड की किताब आए, चाहे हिंदी में तमाम अभी भी किताबें ऐसी आती हैं कि फलाना एक कहानी का नाम लिखा होगा और एवं अन्य कहानियां। तो मुझे ना वो आइडिया बड़ा घिसा-पिटा लगता था। तो मुझे लगा कि इस बार किताब का नाम ऐसा रखेंगे जो नाम की कहानी होएगी नहीं किताब में, कुछ नई जो एक समेट पाए। अब शॉर्ट स्टोरी की किताब में एक कहानी पे समेट पाना वो बड़ा मुश्किल होता है। तो मैंने बड़ा कंफ्यूज होके मैंने कहा चूँकि इसमें सारे इमोशन है इस किताब में तो इसका नाम मिक्स वेज हो सकता है। जैसे मिक्स वेज होता है जो घर में बची कुची सब्ज़ी है सब मिला के बना देते हैं लोग मिक्स वेज। कोई मिक्स वेज की कोई रेसिपी वैसी तो होती नहीं है, जो बच गया वो हो गई सब्ज़ी। तो मैंने सोचा यार ये मिक्स वेज रख देते हैं। तो मैंने सब दोस्तों को भेजा, सबका आया कि अरे मिक्स वेज मिक्स वेज लेकिन पता नहीं क्यों मन में ना एक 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 वो हिच था कि नहीं यार ये ये चीज़ ना सही नहीं जा रही है। मिक्स वेज और Masala Chai दोनों ऑप्शन थे, मतलब मैं चाय, लेकिन Masala Chai आज से पाँच साल छह साल पहले Masala Chai नाम रखने में खतरा ये था कि वो ऐसा ना लगे कि ये मसालेदार कहानियाँ तो नहीं है। लोग, क्योंकि एक हम लोग हम लोग हम लोग के हिंदी बेल्ट में एक मस्तराम पढ़ने की एक परंपरा रही है, तो ऐसा ना सोचे कोई कि ये मस्तराम के एक्सटेंशन की कोई नई चीज आ रही है, तो वो बड़ा दबाव।
हाँ हाँ। हाँ।
तो मैं लेकिन फाइनली एक हिमांशु वाजपेयी हमारे दोस्त हैं, बहुत अच्छी दास्तां सुनाते हैं, तो मैंने उनसे पूछा कि मैंने यार क्या करें, मतलब Masala Chai रखेंगे, क्योंकि तब तक ना आज से छह सात साल पहले इंडिगो भी मसाला टी नाम से Masala Chai नहीं देता था कुछ, वो चाय का नाम तब तक चेंज नहीं हुआ था उनके, वो Masala Chai भी एडजस्ट नहीं हुआ था सोसाइटी में। चाय थी, चाय तो हजार, तो बट मैंने सोचा नहीं यार चाय तो एक तरीके का सोशल नेटवर्क है, अब खेल जाते हैं Masala Chai पे, क्या होगा। मैं तो ये मान के किताबें लिख रहा था कि देखो आप जितनी भी किताबें लिखोगे इस लाइफ में तो कुछ तो फ्लॉप होंगी, कुछ को तो गालियाँ पड़ेंगी, कुछ की बहुत तारीफ होगी, तो कुछ में एक आध तो निपट ही जाएँगी, एक आध एक्सपेरिमेंट तो कर ही सकते हैं। तो फिर वो Masala Chai रखा गया। ऐसे ही आ, Musafir Cafe का नाम पूरी किताब लिखने के चार महीने बाद आया मेरे को कि ये नाम हो सकता है, क्योंकि कैफे रखा था हमने किताब में, लेकिन ये नहीं पता था कि Musafir Cafe या फिर October Junction का नाम। और हमेशा कोशिश ये रही है ना कि जो सुने हुए नामों को ही कुछ ऐसा नया ट्विस्ट दे दिया जाए। मैं बिल्कुल नए नाम एक भी नहीं रखे मैंने कि जो आपने नहीं सुना होगा। जैसे October Junction में दोनों जंक्शन बहुत, मुगल सराय जंक्शन से लेके हजारों जंक्शन के नाम हमने सुने जिसने भी ट्रेन की यात्रा की। जंक्शन शब्द बड़ा एक एक फीलिंग देता था ना, मतलब मैं तो जब ट्रेन में चल बचपन में चलते थे वैसे, और अभी भी जैसे जब जंक्शन आता है तो मैं पूछता था जंक्शन क्यों है नाम इसका, तो वहाँ पे लोग बताते थे कि यहाँ से ट्रेन घूम जाती है इसलिए इसको जंक्शन बोलते हैं, या यहाँ पे कई जगह की ट्रेनें आके आप बदल सकते हो, रूट मिल रहे होते हैं, इसलिए इसको जंक्शन बोलते हैं। तो मेरे को ना जंक्शन को लेके बड़ा फैसिनेशन था, सारी दिशाओं से हो सकता है, तो मुझे बड़ा फैसिनेशन था।
सारी सारी दिशा सारी दिशाओं में
तो जैसे जंक्शन सुना हुआ नाम था, अक्टूबर हम सबका सुना हुआ है ही, हम सब लोग पढ़ते हैं, तो उसी को ट्विस्ट कर दिया जाए जो चीज चलती फिरती है हमारे आसपास की। मतलब जैसे वही होता है ना कि कि कमरा बहुत गंदा हो और उसको कोई आके एकदम से साफ कर दे, तो आपको कई बार खुद ही यकीन नहीं होता ना कि अरे ये वही कमरा है जिसमें हम रह रहे थे। तो ये वैसे ही है कि मैं बस उसको रीअरेंज कर देता हूँ कि आपको नया लगने लगे।
अच्छा इसी पे <laughs> थोड़ा और, जैसे एक नई वाली हिंदी एक टर्म आजकल एक आंदोलन की तरह चल रहा है, तो ये नई वाली हिंदी ये पैदा कहाँ से हुई, मतलब किसके दिमाग की उपज है ये और कैसे ये आई सीन में?
<laughs> नहीं, तो नई वाली हिंदी कोई अकेले किसी एक के दिमाग की उपज नहीं है। ये हम लोग जो सारे के सारे लोग जो नए तरीके की राइटिंग एक तरीके से जैसे जब नए नए आए थे तो हमें कोई एक्सेप्ट नहीं करता था एज सच। जैसे ना जो भी हिंदी के जो लोग जिनकी समीक्षा की जाती थी, एक हिंदी में एक, एक, एक ऐसी दुनिया थी हमेशा से जो वही दो चार सौ लोग आपस में लिख रहे थे। जैसे एक मेरे दोस्त है राकेश कायस्थ, वो बड़ा सही बताते हैं और हिंदी के लिए बहुत पॉपुलर भी है ये चीज़। तो कहते हैं जैसे हिंदी में जो तारीफ की एक परंपरा रही बहुत लंबी, वो ऐसी थी कि तुम तू मेरा तुम मेरे पंथ हो और मैं तुम्हारा निराला। और जैसे कि जैसे एक बार संजय चौहान ने मेरे को बड़ा सही बोला, जिन्होंने पान सिंह तोमर लिखी थी, तो उन्होंने बड़ा सही चीज बोली। तो बोला और दिव्य क्या चल रहा है, मिले एक बार मेरे को। तो मैं सर सब सही है। तो बड़े ऐसी बड़ा कैजुअली वो सिगरेट पीते हुए उन्होंने बोला कि यार हिंदी में बस दो लोग अच्छा लिख रहे हैं। अब मैं बड़ा इंटरेस्टेड था, भाई आपकी भी दो किताबें आ चुकी हैं तो कि दो लोग कौन है वो हम भी जान जाए वो दो लोग कौन है। तो कहते देखो हिंदी में बस दो लोग अच्छा लिख रहे हैं, एक तुम और एक मैं। तो हिंदी में जो जो ये परंपरा रही है ना इस तरीके, तो हम इस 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 चीज को ब्रेक करने के लिए, है ना, एक एक नए, ये हमारी जो एंजाइटी थी ना, जो नए राइटर्स आए थे, उस एंजाइटी को रिप्रेजेंट करने के लिए वो एक चीज जरूरी थी कि जो जो हमारे एंजाइटी को भी रिप्रेजेंट करे, जो हमारे मिशन को भी बताए और जो ये भी बताए कि हम कुछ बदलने के लिए आए हैं। जैसे कोई भी चीज को, जैसे अपने आप में अगर ऐसे देखो तो कि हिंदी को नया बोलना अपने आप में बहुत डेरोगेटरी बात है ना। मतलब कि तुम हिंदी को क्या नया करोगे, हम लोग की क्या औकात है, हम लोग क्या करेंगे नया। लेकिन हम एक नए एंगल से हिंदी को देख रहे थे, हम इस विश्वास से देख रहे थे कि कोई बलिया में बैठा लड़का हो, चाहे भोपाल में हो, चाहे मध्य प्रदेश के किसी गांव में हो, और चाहे उत्तराखंड में हो, वो जब हिंदी में अपनी किताब लिखने का सोचे या हिंदी में किसी स्टेज पे जाके बोले तो उसके विश्वास के साथ बोले कि हाँ ये मेरी भाषा है, मैं इसमें ही बोलूंगा। जैसे जब मैं टेडेक्स में बोलने गया तो मुझे पहले उन्होंने बोला था कि आप अंग्रेजी में ही बोलिएगा, लेकिन जब मैं उस विश्वास के साथ गया कि नहीं मैं तो हिंदी में ही बोलूंगा, तो ये जो नया विश्वास आया उस एक, एक पूरी जनरेशन के लोगों को, तो उसकी ये साजिश थी कि उसको इस, इस इमोशन को कैप्चर किया जाए, उस बेचैनी को कैप्चर किया जाए। नई वाली हिंदी का बिल्कुल भी मतलब नहीं है, जो बहुत सारे लोग जो जिनको नहीं पता होता है वो बोलते हैं कि अरे ये तो अंग्रेजी शब्द मिला के लिखते हैं या ऐसा, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि आप हिंदी की जितनी भी दर जिनको भी नई वाली हिंदी की किताबें बोलते हैं या जो इन जनरल बोलते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि उसमें अंग्रेजी के शब्द हैं इसीलिए वो नई वाली हिंदी इसमें नहीं है, वो नहीं है। जो भी इस कालखंड में क्रिएट कर रहा है वो एक तरीके से नया ही है। जो भी उस पुरानी विचारधारा को तोड़ रहा है ना कि तू मेरा पंथ मैं तेरा निराला, वो नए वाली हिंदी ही है, इरेस्पेक्टिव कि वो किस पब्लिकेशन से है। तो ये था, जैसे वो साडा हक था हमारा, है ना, कि साडा हक ने एक समय में वो आंदोलन बनाया, तो हमें एक वो आंदोलन की जरूरत थी कि नए लोग जुड़े उससे और एक नए विश्वास से देखें हिंदी को, तो वो किया गया। और मुझे लगता है अब अच्छी चीज ये रही कि मुझे लगता है इस देश में जितने भी लिटफेस्ट होते हैं, कहीं ना कहीं नई वाली हिंदी को जो लोग एक्सेप्ट करते हैं तो वो लोग तो उस नाम से सेशन रखते हैं। तो और कुछ लोग नहीं भी उसको एक्सेप्ट करते हैं तो कुछ लोग लल्लन टॉप हिंदी नाम से सेशन रख देते हैं या कुछ मतलब उसी को घुमा फिरा के ही खेलते हैं उस पे। जैसे जो नहीं भी कि आज की हिंदी कर देते हैं, लेकिन वो एक तरीके से जैसे ही आप उसको आज की हिंदी या लल्लन टॉप हिंदी या कोई भी हिंदी करते हो, वो नई वाली हिंदी को ही स्टैब्लिश करता है एक तरीके से। क्योंकि अभी भी समाज में बावजूद इसके लल्लन टॉप हिंदी नाम की कोई चीज नहीं है ना, आज की हिंदी नाम की कोई चीज नहीं है, तो वो नहीं हुआ एस्टैब्लिश। बहुत लोगों ने कोशिश की, लेकिन वही होता है कि कुछ तो ऊपर वाला भी साथ दे रहा था और कुछ हम लोग जिद्दी भी बहुत थे।
<laughs> अच्छा सर आ, आपकी जो कहानियाँ होती हैं वो ज़्यादातर यूथ सेंट्रिक होती हैं मतलब आप युवा वर्ग को ज़्यादा फोकस कर में रखते हैं अपने।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अब युवा वर्ग के साथ क्या है ना कि आ, मैंने एक चीज़ महसूस की है कि उनको आकर्षित करना या उनको उनके दिल में जगह बनाना उनके मन को पढ़ना ये अपने आप में बड़ा मुश्किल काम है। तो आपको क्या लगता है कि इसमें कितनी मुश्किल आती है या आसानी से आप कर लेते हैं?
हम्म।
क्या कैसा महसूस होता है आप
नहीं, जैसे मुझे जो सबसे ज्यादा अच्छी चीज लगती है कि जो युवा वर्ग, मुझे नहीं मालूम कि जैसे वो कहानी युवा वर्ग को टच क्यों कर रही है, क्योंकि जब मैं अपने दिमाग में लिख रहा होता हूँ कोई कहानी ना, तो मैं किसी एक आदमी के लिए लिख रहा होता हूँ, वो आदमी मैं खुद होता हूँ, है ना। और अब मैं अनफॉर्चुनेटली उतना युवा रहा नहीं, <laughs> तो मैं अ, अ, जैसे अपने आप को एक पाठक के लिए लिख रहा होता हूँ मैं ना, जैसे ये मैं बाकी भी लोग जो यहाँ पे राइटर होना चाहते हो या कभी कुछ क्रिएट करना चाहते हो किसी भी फील्ड में या कोई फिल्म भी बनाना चाहता हो, तो मैं एक चीज समझता हूँ कि जैसे आप सबको खुश नहीं रख सकते, आप अपने आप को खुश कर लें, जो भी आप क्रिएट कर रहे हैं वही काफी हो जाएगा।
सही
और हर कोशिश यही होती है कि वो अपने आप को मैं खुश कर पाऊँ, चाहे वो Musafir Cafe हो, चाहे वो Ibnebatuti हो। वो बात अलग है चूंकि मेरा चूंकि एक्सपोजर उस तरीके का रहा है कि जहाँ पे मैं नए लोगों से जल्दी कनेक्ट हो जाता हूँ। जैसे ये वैसे ही है ना कि अगर मेरे साथ ट्रेन में, फ्लाइट में अगर मैं बीच वाली सीट पे बैठा हूँ और एक तरफ यहाँ पे कोई 26 साल का या 25 साल का आदमी है और यहाँ पे राइट साइड में कोई साठ पैंसठ साल के अंकल है, तो एक नेचुरल ये होगा कि मैं ये जो मोबाइल चला रहा होगा जिस तरीके से और उसे वो मैं ज्यादा रिलेटेड फील करूंगा, बावजूद इसके मैं बात इनसे ही करना चाहता हूँ। क्योंकि जैसे ना मैं जैसे ट्रेन में अगर मैं आपको जब बताऊं जो अगर मैं जाऊं कभी तो आप ऐसे सोचिए डब्बे में आप कभी खुदा ना खास्ता ऐसे पड़ जाएं कि एक तरफ न्यूली मैरिड कपल है उसी छह सीटों में, एक रिटायर्ड अंकल है, एक आध यंग बच्चे हैं और एक आध कोई बहुत ही सुंदर कोई मोहतरमा बैठी है। तो जो मुझे सबसे ज्यादा मजा आएगा बात करने में वो आएगा जो रिटायर्ड अंकल होंगे, और खास करके जो ओपिनिएटेड होते हैं अंकल लोग, जो मतलब कि अरे मतलब सरकार की बैंड बजा रहे होते हैं, जो मतलब जो राजीव गांधी के फ़ैन होते हैं या मान लो किसी के भी फ़ैन है, लेकिन मुझे क्योंकि उन उनसे मैं ना उनका पूरा एक ज़िंदगी गुजरने के बाद वो बता रहे हैं। जो और न्यूली मैरिड कपल वैसे भी जो आप अगर वो जब कर रहे होंगे तो वो हमेशा जो उनमें पति होंगे उनको ये लगता रहेगा कि इधर ही देख रहा है, है ना? तो आप कभी मतलब मैंने ट्रेन में बड़ा ऑब्जर्व किया है कि जो बड़ा खतरनाक हो जाता है अगर कोई न्यूली मैरिड कपल आपके उसमें पड़ जाए, क्योंकि आप फिर उधर जिधर वो बैठे उधर नजर नहीं घुमा सकते। आप खिड़की के बाहर भी देख रहे हो तो उसको ये लगेगा कि ये तो मतलब देख ही रहा है, हमारे घर पे नजर डाल रहा है। तो मैं ये जो जो जो, जो ये बात थी कि जो यूथ वाली, तो वो वैसा मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है। मैं तो लिख के डाल देता हूँ, अब उसके बाद उसको पकड़ते कौन है, तो वो शायद चूंकि मैं ज्यादा लोग रिलेटेड मेरे से फील करते हैं, मैं बहुत सारे मेल्स के वैसे जवाब देता हूँ, लोगों से मिलता हूँ, तो वो यूथ होता है, इस वजह से उनको ज़्यादा लगता है। लेकिन जो बहुत सारे हमें ऐसे भी पाठक मिले हैं जो जिनकी एज अच्छी खासी ज़्यादा है और उन्होंने भी बहुत तारीफ की है कि ये ठीक कर रहे हो काम या कर रहे हो ऐसा, क्योंकि बुराई मतलब जैसे जो उसमें तारीफ करने वाले हर एज के लोग हैं या सबको वो कनेक्ट होती हैं कहानियां कहीं ना कहीं।
अच्छा, आप अपनी कहानियों के पात्र कैसे रचते हैं? मतलब आ, कई बार ऐसा होता है ना कि हम लोग लिखते समय रियल लाइफ कैरेक्टर से ज्यादा इंस्पायर्ड होते हैं, उनको ज्यादा उठाते हैं, या कई बार ऐसा होता है कि हम कल्पना का ज्यादा सहारा लेते हैं, और कई बार ऐसा भी होता है कि हम दोनों को आपस में मिक्स कर देते हैं।
हम्म।
तो आपके जो पात्र होते हैं
मैं, मैं हम्म हम्म।
जी।
नहीं तो तो मैं तो उसको मिक्स ही कर देता हूँ, क्योंकि ना देखो अगर बहुत रियलिटी भी आप रखोगे, जैसे मैं एक चीज बता दूं, कहानी में और अखबार में और न्यूज में और किसी भी आर्टिकल राइटिंग में एक बहुत बेसिक फर्क होता है कि जो कहा जो पेपर होता है या न्यूज़ पेपर होता है वो फैक्ट की बात करता है, है ना। जैसे कहीं पे कोई चोरी हुई या कहीं पे कोई बाढ़ आ गई, वो एक फैक्ट बताता है कि ये बाढ़ आई और इसमें तीन लोग मर गए या तीस लोग मर गए या इतने लोग घर उजड़ गए, या कोई न्यूज़ आइटम जो होता है कि अरे भाई बैंक में डकैती हुई और इतने लाख रुपए की चोरी हुई। एज अ स्टोरी राइटर जो उसमें और जो वो अगर बैंक की कहानी लिखेगा ना, तो वो बैंक की कहानी ऐसे लिखेगा कि वो चोरी आपका अपना अनुभव हो जाए। वो ऐसे नहीं लिखेगा कि अरे तीन लोग मर गए और ये चार लोगों को गोली लगी और इतने घर बर्बाद हो गए, वो कभी ऐसे नहीं लिखेगा। वो ऐसे, वो हो सकता है उस कहानी में वो सब बातें आए, लेकिन वो ऐसे आएगी जैसे आप सामने बाढ़ को होते हुए देखेंगे, आपको लगेगा आपका अपना घर उजड़ गया, आपके अपने बैंक में डकैती हो गई, आपके अपने अकाउंट से चोरी हो गई। और वो क्रिएट करने के लिए केवल फैक्ट से काम नहीं चलता। इसीलिए जो बहुत सारे जो लोग रिपोर्टर होते हैं, वो बहुत अच्छा जो जर्नलिस्ट होते हैं वो बहुत अच्छी कहानियां नहीं लिख पाते इसी वजह से, क्योंकि वो बहुत फैक्ट की तरीके से कहानियां देख रहे होते हैं। वो उनको कट टू कट बात करते हैं, उनको लगता है कि पंद्रह लोग मर गए तो इससे इमोशन आ जाएगा। जैसे मैंने बहुत सारे ऐसे देखे हैं, मेरे दोस्त भी हैं कि जो जर्नलिस्ट हैं, आप जो क्राइम बीट का जर्नलिस्ट होगा उसको आप बोलो कि अरे यार वहां पे ना एक आदमी को चोट लग गई, जरा इसको न्यूज में छप जाना चाहिए, बड़ा उनके साथ बुरा हो रहा है। तो बोलेगा नहीं, जब तक जा चार लोग, अगर एक दो लोग मरे हैं, अगर नहीं मरे हैं तो न्यूज आइटम नहीं है।
वो उस नज़र से देखता है। लेकिन मेरे लिए कोई ऐसा आदमी जो जिसके पैर में चोट है और बेचारा पेंशन लेने नहीं जा पा रहा है, या ऐसा रिक्शा वाला जिसकी जिसके पैर में ही चोट लग गई और रिक्शे से उसका घर चलता है, या कोई ऐसा तांगे वाला जिसके घोड़े के पैर में चोट लग गई और वो तांगा नहीं चला पा रहा है दो दिन, उसके घर में दिक्कत है, तो मैं उसको एज ए इमोशनल जर्नी की तरह देखता हूँ। मैं उसको ऐसे नहीं देखता कि ये खबर है, मैं उसको ऐसे नहीं देखता कि मैं इसको ज्यादा लोगों तक पहुंचा दूँ। मैं उस घोड़े के, उस आदमी के दर्द को आपसे जोड़ देता हूँ और वो दर्द हम लोगों को जोड़ता है, वो कहीं ना कहीं वो इमोशन हम लोगों को जोड़ता है। तो इसीलिए ये क्रिएट करने के लिए ना केवल फैक्ट से काम नहीं चलेगा। अगर आप प्लेन फैक्ट लिखोगे ना, इसीलिए बहुत सारे लोग ना बहुत अच्छा ऑब्जर्वेशन होता है, वो ऐसी ऐसी चीज निकाल के लाएंगे कि लगेगा कि अरे यार ये तो क्या सही चीज है, लेकिन ना फैक्ट से कहानियां बनती नहीं है, जो न्यूज आइटम से कहानियां बनती नहीं है, उसमें ऊपर से प्रोसेसिंग चाहिए होती है और ये बड़ा मुश्किल से आती हैं चीजें, क्योंकि हमको ये लगता है ना जब कहानी क्रिएट कर रहे होते हैं शुरू शुरू में कि ये तो बड़ा मजेदार चीज हुई है, इसको ऐसे ही लिख दो तो मजा आ जाएगा। वो किससे हो सकते हैं, वो कहानी नहीं हो पाती। कहानी के लिए वो इमेजिनेशन आपको डालना ही पड़ता है, क्योंकि आपको एक ऐसी चीज क्रिएट करनी है कि जो पढ़ने वाला जब वो पढ़ के निकले तो उसको लगे कि यह मेरे साथ हुआ है, उसके साथ ये सब घट गया जो चीज हुई है। तो वो अब वो कैसे होता है ये मुझे नहीं मालूम, लेकिन ये होता है ऐसे <laughs> मतलब हो, ये चीज होती है, लेकिन करना कैसे ये मुझे नहीं मालूम। वो कुछ लोग कर लेते हैं, कुछ लोग नहीं कर पाते हैं।
अच्छा। अच्छा अ, सर, जैसे कुछ लार्जर देन लाइफ कैरेक्टर्स होते हैं, जैसे हम अ, बात करें अभी आप देखिए तो जो सिर्फ कल्पना पे बेस्ड होते हैं, जैसे हम हैरी पॉटर ले लीजिए या सिंदबाद जहाजी ले लीजिए, अलादीन ले लीजिए, अली बाबा ले लीजिए, तो ये बड़े लार्जर देन लाइफ कैरेक्टर्स हैं या ऐसे कैरेक्टर्स हैं जो, जो एग्जिस्ट नहीं करते हैं, तो उनको ऐसे कैरेक्टर्स को हम रियल लाइफ में कैसे जुड़ जाते हैं, वो आम जन के नायक कैसे बन जाते हैं?
हम्म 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 हम्म। हाँ, क्योंकि वो कैरेक्टर जैसे हैरी पॉटर है, हैरी पॉटर अब जैसे आप लोग बोलोगे वो तो असली नहीं है, है ना? यही जो जैसे कहानियां जो जादू करती हैं ना, वो इस वजह से ही कर पाती हैं जादू, क्योंकि कहानी असली नहीं होती, कहानी असली होने की संभावना होती है, कहानी असली होने की पॉसिबिलिटी होती है। आप हैरी पॉटर से इसलिए नहीं कनेक्ट होते कि उसको जादू करना आता है, आप इसलिए कनेक्ट होते हो कि उसके माँ बाप कहीं परेशान है और एक बच्चे के स्ट्रगल से आप कनेक्ट होते हो, आप उसके स्ट्रगल से जुड़ते हो। और जो कैरेक्टर, जो सिंदबाद जहाजी का जो स्ट्रगल है ना, आप उससे जुड़ते हो, क्योंकि आप रियल लाइफ में अपने स्ट्रगल को उससे रिलेट करते हो। आप अपनी लाइफ में सिंदबाद ही हो, भले आप जहाज लेके पानी में ना जाओ तो क्या हुआ, आप अपनी लाइफ में हैरी पॉटर ही हो, भले आपके पास जादू की छड़ी हो या ना हो, क्योंकि आप उस स्ट्रगल से जुड़ते हो। और इसलिए वो स्ट्रगल एक्स्ट्राऑर्डिनरी हो जाते हैं, क्योंकि वो आपको ऐसी दुनिया में लेके जाते हैं कि उस दुनिया में जैसे हम लोग क्यों वो पसंद आता है, क्योंकि जहाँ पे या नानी दादी की जो कहानियां थी हजारों सोन चिरैया से लेके हजारों कहानियां जो हमारी नानियों ने सुनाई हैं, अल्टीमेटली उस कहानी में क्या है कि एक छोटा सा राजकुमार या एक छोटी सी राजकुमारी या एक छोटा सा लकड़हारा अगर चाहे तो बड़े से बड़े राक्षस को भी पछाड़ सकता है। और लाइफ भी यही है ना कि अगर हम लोग अपनी पे ठान लें तो ये जो दुनिया की प्रॉब्लम्स ये राक्षस ही तो हैं।
हम्म।
ये जो दुनिया की हम लोगों को जो स्ट्रगल मिलते हैं जीवन में, ये राक्षस हैं एक तरीके से, और इसीलिए हम इस बात से कनेक्ट होते हैं। वो कहानियाँ इसीलिए हजारों साल से चल रही हैं क्योंकि वो बहुत बेसिक चीजों से कनेक्ट हो रही हैं। उसमें मोबाइल ना हो कोई बात नहीं, उसमें हवाई जहाज ना हो कोई बात नहीं, उसमें लेकिन जो ह्यूमन स्ट्रगल है ना वो सारे इन्वेंशन से बहुत पुराना है और इस दुनिया में चाहे जितना भी हम आगे बढ़ जाएं उससे हमेशा रहेगा। इस वजह से हम लोग उससे कनेक्ट होते हैं। तो वो लार्जर देन लाइफ इसलिए बन जाते हैं क्योंकि वो कहीं ना कहीं बहुत जो कोर चीज है ना आदमी की, वो नहीं बदली। मैं अभी कल ही किसी उसमें बोल रहा था कि जो डेढ़ सौ, अभी हमारे पास मल्टीपल स्क्रीन है, मोबाइल पे हम चीज देख सकते हैं, टीवी पे देख सकते हैं, लैपटॉप पे देख सकते हैं, टैब पे देख सकते हैं, कहीं जाते हैं बाहर तो हजार मार्केट में भी वो चीजें चल रही होती हैं स्क्रीन पे, हजार तरीके से इंफॉर्मेशन हम तक आ रही होती है। लेकिन मैं ये मानता हूँ कि 2020 में आदमी जितना बोर हो रहा है, बावजूद इतने सारे मीडियम्स के, इतना सारा ओटीटी प्लेटफॉर्म है, फिल्में हैं, सब कुछ है, थिएटर है, आज से डेढ़ सौ साल पहले भी आदमी इतना ही बोर हो रहा था जब ये सब कुछ नहीं था। मतलब थिएटर तो तब भी था, बहुत सारी चीजें भी थी, बट ये मीडियम होने से बोरियत आदमी की नहीं चली गई ना कहीं, वो वैसे के वैसे ही है और ये वैसे के वैसे ही रहेगी यहीं पे। और इसी वजह से राजा अकबर और हम लोगों में ये समानता है कि वो भी इतने ही बोर होते होंगे जितना हम लोग होते हैं, और हम उसमें रास्ता निकाल लेते। तो ये ऐसा आप राजा हो गए तो इसका मतलब नहीं बड़ी हैपनिंग लाइफ है, वो आधे से ज्यादा टाइम बोरिंग काम करते हैं,
<laughs> सही बात है, सही बात है।
तो वो ज्यादा ही बोर होते हैं बेचारे। तो
<laughs> अच्छा आ, आ,
हमें क्या निकल गए टाइम पास में बाहर। हम्म।
<laughs> अच्छा ये जैसे इसी पे आते हैं, इसी को थोड़ा सा और खींचते हैं कि जैसे कहानियों का एक काफी वो बदल गया है।
हम्म।
जैसे आपने बताया ना, नानी दादी की कहानियां, परी कथाएं होती थी, आज के दौर की कहानियां ज्यादा रियलिस्टिक अप्रोच रखती हैं।
हम्म।
तो जो ये दो ये जो बदलाव है, अब इसमें एक आपने कहीं ना कहीं इसका एक तरीके से उत्तर दे ही दिया है कि भाई वो ह्यूमन थिंग है जो कनेक्ट करती है उसको, लेकिन जो ओवरऑल परिदृश्य है, सारी चीजें हैं, उसमें इस बदलाव को आप किस तरीके से देखते हैं?
हम्म। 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 नहीं, मुझे ये लगता है ना कि जैसे दोनों तरीके की कहानियां हमेशा एग्जिस्ट करेंगी, चाहे वो नानी दादी वाली हो और चाहे वो नया, जैसे वो जैसे वो नेटफ्लिक्स पे एक सीरीज है ब्लैक मिरर नाम की, तो वो फ्यूचरिस्टिक कहानियां हैं जहाँ पे, और ब्लैक मिरर का फंडा मैं तो पूरी सीजन देखने के बाद मुझे समझ में आया ब्लैक मिरर की कहानी क्या है कि हमारी जो भी स्क्रीन हम यूज करते हैं, चाहे ये लैपटॉप हो चाहे ये मोबाइल हो, तो जब ये इसको आप बंद करते हो ना तो ये ब्लैक होता है, है ना।
हाँ, हाँ।
ये कोई भी स्क्रीन जब आप करते हैं वो सब ब्लैक, ऐसे कितनी भी चमक रही हो लेकिन होती ब्लैक है, है ना। तो वो ब्लैक मिरर हमारे डार्क फ्यूचर की कहानियां, मतलब जो उसका फ्यूचर कैसे टेक्नोलॉजी हिट करेगी उसकी है, वो अ, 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 मुझे लगता है कि ऐसा ना लोगों को अल्टीमेटली लोगों को ना वही चीज कहानी में हो रही है, बट उसकी पैकेजिंग हर बार बदलती रहती है समय के साथ साथ।
ये ब्लैक।
तो वो बस पैकेजिंग बदलने की बात है, क्योंकि ना जो मजा एक समय में वो आग जला के लोगों को जो किस्से कहानियाँ सुनने में आता था, उससे ज्यादा मजा थोड़ी ना आ रहा है नेटफ्लिक्स या अमेज़न देख के, ऐसा कुछ नहीं है, वो उतना ही मजा आ रहा है, बस उसकी पैकेजिंग बदल गई है, है ना।
हम्म, हाँ,
तो और इनफैक्ट जैसे इसीलिए थिएटर जब आप देखो तो you feel alive, है ना। आप आप जब थिएटर देखते हो तो आपको लगता है सामने हो रहा है, ये रियल लोग कर रहे हैं। तो वो जो रियलिज्म है वो भले आपको पता है सामने वाला जो दाढ़ी पहन के आया है उसकी दाढ़ी असली नहीं है, सब कुछ वो नहीं है, लेकिन you feel alive उसमें। तो वो चीज नहीं बदलेगी, वो चाहे जितना भी वो पैकेजिंग बदल रही है, अंदर कोर वही है। अंदर आप देखो किसी भी कहानी का कोर क्या है कि किसी ना किसी को कुछ ना कुछ चाहिए होता है और उस चाहने में कोई ना कोई स्ट्रगल है। सारी कहानियाँ इसी के अराउंड बनती है। मतलब इसके अलावा कोई कहीं, मैं किसी भी कहानी को इसमें फिट कर सकता हूँ, चाहे वो शोले की कहानी हो कि जहाँ पे ठाकुर को गब्बर से बदला लेना है और उसकी प्रॉब्लम यह है कि उसके हाथ नहीं है, वो हाथ उसको इकट्ठा करने वो जय और वीरू के मिलते हैं, तो वो इस तरीके से उससे बदला लेने में उतनी एक जर्नी होती है।
हाँ।
बदला क्यों लेना है? क्योंकि उसने उसकी परिवार को उड़ा दिया था। तो ये सारी चीजें उसमें वो ऐसी हैं जो चल रही हैं, तो और वो स्ट्रगल कांस्टेंट है इस तरीके का।
अच्छा, <clears throat> आजकल जो है लोगों को मैंने देखा है कि लोग पढ़ने से ज्यादा उनको वीडियोस देखना ज्यादा पसंद है। एक जनरेशन है जो देखने वाली जनरेशन कही जा सकती है कि ये जानकारी के लिए, हर चीज के लिए ये वीडियोस का सहारा ले रहे हैं ज्यादातर।
हम्म
मैं हर कोई ऐसा नहीं है, लेकिन ज्यादातर लोग वीडियोस के पीछे ज्यादा, उनका मेन सोर्स वही हो गया है वीडियोस।
हम्म हम्म हम्म।
तो ऐसे वक्त में नेट पे जहाँ की हर तरह की चीजें अवेलेबल हैं, हर तरह की चीजों पे वीडियोस अवेलेबल हैं, ऐसे वक्त में किताब के लिए एक एक उपन्यास हो, कहानी हो, कविताएँ हो, इनके लिए जगह बना पाना कितना मुश्किल है?
नहीं नहीं, ये बात, सवाल बहुत अच्छा है आपका। ये जगह ना मुश्किल होती जा रही है, और लेकिन ना एक उम्मीद जो सबसे अच्छी बात क्या है ना किताबों के साथ और जो हमेशा रहने वाली है कि दुनिया में ना ऐसा जो हमारा एक ये जो एक हमारे दिमाग में ये कॉन्सेप्शन है ना कि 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 1940 में जब ये सब नहीं था तो लोग ज्यादा किताब पढ़ते थे। ऐसा किताबें कभी ज्यादा पढ़ने वाले लोग नहीं थे। किताबें हमेशा सोसाइटी के लिमिटेड लोग ही पढ़ रहे होते थे। बहुत समय तक तो लोग वही नहीं थे कि आ, क्या क्या बोलते हैं, आ, वो एक बहुत पढ़े लिखे ही नहीं थे कि वो पढ़ पाए। लेकिन ऐसा कभी भी नहीं था कि पूरे सोसाइटी में आप मोहल्ले में निकल जाओ और ऐसे लोग मिल जाएँ जो किताबें ही पढ़ते हैं, है ना। ऐसा कभी भी नहीं था। और बल्कि वो परसेंटेज अभी आज की डेट में, क्योंकि सारे मीडियम जो आप यूज कर रहे हो, फेसबुक या इंस्टाग्राम, आपको लिखना जरूरी हो गया है एक तरीके से ना। फेसबुक भी आपसे पूछता है व्हाट्स इन योर माइंड, है ना। तो वो जो है ना, वो बॉम्बार्डमेंट है टेक्नोलॉजी का सब कुछ है, लेकिन जिनको पहुँचना है ना वो अभी भी बहुत लोग हैं। ऐसा नहीं है कि वो कोई डायरेक्ट मैं खतरा देखता हूँ, क्योंकि ना जैसे वो कोएग्जिस्ट करते रहेंगे हमेशा, क्योंकि ना आप बहुत लोग जो इधर लॉकडाउन में कई लोगों ने ना नेटफ्लिक्स पे हज़ारों सीरीज़ देखी और कई लोगों ने केवल किताबें पढ़ी, वो दोनों कोएग्जिस्ट करता है। कुछ लोग ऐसे जिन्होंने कुछ किताबें पढ़ी मेरी तरह और कुछ नेटफ्लिक्स की सीरीज़ देखी या अमेज़न देखा या व्हाटएवर, तो बट वो हमेशा कोएग्जिस्ट करेगा। ऐसा मैं खतरे की तरह भी नहीं देखता, लेकिन उसका इम्पैक्ट बहुत है। मुझे खतरा दूसरी चीज से लगता है, मुझे लगता है जैसे वो व्हाट्सएप पे आप जो वॉइस नोट लिख के भेज सकते हो वो ले लेगा, इस पूरे चीज को खाएगा धीरे धीरे। जैसे मैं देखता हूँ अब जो घर के छोटे बच्चे हैं तो वो टाइप नहीं कर पाते, उनको टाइप नहीं करना आता, लेकिन वो वहाँ पे फैमिली के ग्रुप में वो दबा के रिकॉर्ड करके अपनी बात भेज देते हैं। तो जब उनको रिकॉर्ड करके वो भेज देने की कंडीशनिंग उनकी पाँच साल की उम्र से है, तो वो टाइप क्यों करेंगे कल को पैराग्राफ? ऐसे बहुत लोगों को मैंने देखा कि वो ट्रांजिशन हो गया है, अब लोग वहाँ पे वॉइस नोट में बात करते हैं, वो शब्द आप टाइप करना भी धीरे धीरे वो कम होता जा रहा है।
सही बात।
जो हम लोग की जनरेशन पहले इस बात से ही परेशान थी कि ये तो बिगाड़ रहे हैं, एसएमएस एसएमएस जनरेशन है, तो अब वो धीरे धीरे वो लंबा खतरा है कि जब आप लिखोगे ही नहीं तो आप सी जाएगा कैसे, तो वो उसका इम्पैक्ट धीरे धीरे आएगा, जो मुझे लगता है।
अच्छा, ये सोशल मीडिया की बात चली तो सोशल मीडिया का विस्तार जिस तरीके से बढ़ा है, इससे एक चीज बहुत अच्छी हुई है कि आप घर बैठे अपनी बात बहुत ज्यादा लोगों तक पहुँचा सकते हैं, एक बड़े वर्ग को छू सकते हैं।
हम्म।
लेकिन इसका एक खतरा भी है, खतरा ये है कि डिस्ट्रैक्शन भी बहुत ज्यादा हो गया है। इतनी सारी चीजें हैं, इतने सारे मटेरियल हैं कि आप आ, मतलब फोकस की कमी होती जा रही है।
हम्म।
तो ऐसे वक्त में बतौर लेखक कि अपना कुछ बतौर लेखक या कोई भी क्रिएटर हो जो कुछ क्रिएट करना चाहता है, तो इस डिस्ट्रैक्शन से खुद को अलग रख के कुछ क्रिएट कर पाना कितना मुश्किल लगता है?
नहीं नहीं, बहुत मुश्किल हो गया है। मैं तो मैंने तो जैसे अपने मोबाइल से वो ऐप हटा रखे हैं, है ना, तो इधर किताब आई है तो मेरे को फिर भी आ, मैं इधर डाला हुआ है कि आजकल थोड़ा एक्टिव ज्यादा हूँ, लेकिन मैंने तो मोबाइल से वो हटा, क्योंकि ना आप सब कुछ नहीं कर सकते ना कि आप दिन भर वहाँ पे एक्टिव भी रहो, वहाँ पे सब जवाब भी दे दो और उसके बाद आके क्रिएट भी कर लो और उसके बाद उसको तुरंत डाल भी दो, वो तो संभव नहीं है। आपको कहीं ना कहीं वो प्रायोरिटी सेट करनी पड़ेगी कि आपको करना क्या है, है ना। इसीलिए बहुत दिन ऐसे होते हैं कि मैं सुबह से शाम तक मैं सोचता हूँ कि मैंने क्या किया, तो मैं देखता हूँ सुबह से शाम तक मैंने फेसबुक ही किया बस, या इंस्टाग्राम ही किया, है ना। तो वो भी बड़ा अलार्मिंग सिचुएशन है। और हमेशा ना क्रिएटर्स को जो मुझे लगता है ना, एक मिस्टीरियस रहना चाहिए थोड़ा सा, उनको पत्ते पूरे कभी नहीं खोलने चाहिए, है ना। ये बड़ी उल्टी बात है, जैसे मैं ये बात शेयर कर रहा हूँ, लेकिन आप देखिए ना, जो राइटर्स आपको पसंद है ना, उनके अराउंड मिस्ट्री रहती है हमेशा। वो सब कुछ खोल के भी कुछ नहीं खोलते, वो, वो उतने ही पत्ते खोलते हैं जितने उनको लगता है कि खोलने चाहिए, है ना। कि जैसे आज की डेट में जैसे ये as a Divya Prakash writer तो आप जानते हो, लेकिन दिव्य प्रकाश एज फ्रेंड आप जानते हो, नहीं जानते हो मेरे को, है ना? वो मिस्ट्री है, वो जो मेरे दोस्त हैं बस वो जानते हैं मैं कितना अच्छा हूँ या कितना खराब हूँ। तो मुझे लगता है ना कि आपको हर कुछ नहीं वहाँ पे डाल देना चाहिए। मैं मुझे बड़ा कष्ट होता है, बहुत एक से एक टैलेंटेड लोग इतना ज्यादा ओपिनियटेड है सोशल मीडिया पे, जो मुझे एक तरीके से हर्ट करता है कई बार कि इतना ज्यादा कोई कैसे परेशान हो सकता है। आप आधे से ज्यादा लोग, अगर मैं सोशल मीडिया जब ब्राउज करता हूँ तो मैं देखता हूँ कि कोर में सोशल मीडिया पे आदमी की प्रॉब्लम क्या है। कई सारे ऐसे लोग होते हैं कि फ्रेंड लिस्ट में बहुत लोग हो गए, अब मैं इनकी छटाई करूँगा, ठीक है, ये भी कितनी फ्रॉड बात है, तुमने खुद ही जोड़े हैं, ठीक है, और तुमने ही उनको इनवाइट किया है, मतलब स्ट्रेंजर्स को या जिनको भी, और ऑब्वियसली अगर आप उस फील्ड में तो आपका एक दायरा बढ़ जाता है। फिर आप ये एक दिन परेशान करते हो कि आपने कहीं पे कमेंट किया तो उन्होंने जवाब नहीं दिया। अब ये कोई परेशानी वाली बात है, अरे कहीं बिजी होगा, कहीं पे किसी का एक्सीडेंट हुआ है, कहीं पे कोई मर रहा है, जी रहा है, आप इस बात को लेके बैठे हुए हो। या सेम चीज कि इन्होंने इस टॉपिक पे ऐसे लिखा, अरे उसने वैसे लिखा क्योंकि वो वैसे तुम्हारे साथ थोड़ी ना बड़ा हुआ है, तुम्हारे साथ भले वो तुम्हारे घर में नहीं बड़ा हुआ ना, उसका माहौल अलग होगा तो हो सकता है वो अलग तरीके से सोचता हो चीजों को। तो ये चीजों का ना स्कोप खत्म होता जा रहा है। जैसे हम लोग एक समय में कॉलेज की डिबेट में बहुत लड़ते थे एक दूसरे से, दोस्तों से आपस में कुल मारकाट के लेवल पे लड़ते थे, लेकिन आराम से शाम को जाके चाय पीते थे, अगले दिन नए टॉपिक पे लड़ते थे। सोशल मीडिया ने वो जो स्पेस था ना एक तरीके का, कि जो लड़ने के बाद अगले दिन चाय पीने का स्कोप स्पेस था, वो खत्म कर दिया। अब लोग ब्लॉक कर देते हैं, चाय पीने का स्कोप ही नहीं। वो मुझे थोड़ा अलार्मिंग लगता है कि नहीं होना चाहिए। मतलब ये सोशल मीडिया को थोड़ा इवॉल्व करने की जरूरत है, और लोगों को भी ना सोशल मीडिया को ऐसे ही लेने की जरूरत है जैसे कि ये मतलब जैसे आपके घर में शैम्पू होता है ना, दिन भर में आप थोड़ी देर के लिए यूज करते हो ना, दिन भर तो यूज नहीं करते ना, लेकिन बाल अच्छे कर देता है आपके। तो आप कनेक्टेड रहो, बट इसका ये मतलब नहीं है कि आप कनेक्टेड ही हो, बाकी सब कुछ छूटा जा रहा है।
सही बात है, क्योंकि वो एक चीज होता है इसमें सबसे बड़ा खतरा, आपकी बात को ही मैं आगे बढ़ा रहा हूँ कि इसमें सबसे बड़ा खतरा ये होता है कि आप एक तो अपनी क्रिएटिविटी खत्म कर देते हैं, और दूसरी चीज ये होती है कि बिला वजह की जिन चीजों से आपका सच में दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं है, पॉलिटिक्स और पॉलिटिशियन, उनके पीछे लड़ लड़ के आपस में आ, मरे जा रहे हैं लोग, तो ये थोड़ा सा मामला गड़बड़ है लगता है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल ठीक है। हम्म। नहीं नहीं वो भी है, लेकिन लोगों ने उसमें भी करियर बना लिया है, ऐसा नहीं है। लोगों ने, जैसे मैं ऐसे बहुत लोगों को जानता हूँ जिन्होंने केवल गाली देके करियर बना लिया है अपना, तो उसमें भी मतलब all the best to them, all wishes to them कि उनकी ये जिंदगी है। लेकिन मैं अपने आप को ऐसे इमेजिन नहीं करता कि मैं जब सुबह उठता हूँ तो मैं आज उठ के क्या करूँगा, आज मैं किसी को गाली दे रहा हूँ। मतलब इस इससे बढ़िया तो आदमी मतलब ऐसे ऐसी जिंदगी का मतलब मैं उन उन लोगों को बड़ी इज्जत से देखता हूँ कि जो ये काम कर पाते हैं, लेकिन ये कोई काम हुआ क्या? मतलब इस दुनिया में <laughs> मतलब ये क्या काम हुआ कि सुबह उठ के लोगों को गाली दे रहे हो? मतलब आप आज जो आपके जैसा नहीं सोच रहा, अरे मतलब आपके जैसा आपकी माँ नहीं सोचती, आपके बाप नहीं सोचते, आपके दोस्त नहीं सोचते चार, और आप उन लोगों से लड़ रहे हो, ये क्या मतलब उन, उनके बियॉन्ड एक जाके ढूंढ ढूंढ के लोगों से लड़ रहे हो। मुझे बड़ी दया आती है कि ऐसे भी लोग हैं, और मुझे बड़ा खराब लगता है कि आप कुछ करो, आपसे नहीं मैच करता, आपको कोई गाली दे के चला जाएगा, ठीक है, उससे फर्क नहीं है। मतलब वो तो गौतम बुद्ध की तरीके से है ना कि आपको कोई गाली दे रहा है, आप लो ही नहीं तो वापस चली जाएगी। लेकिन ये भी कितना बुरा है कि बेचारे, मतलब मुझे कभी-कभी लगता है उनको एक तरीके से कुछ गाइडेंस की जरूरत है या मेंटरशिप की जरूरत है कि ऐसा नहीं, मतलब वो बहुत वेस्ट है ना एक तरीके से। मतलब आप सामने-सामने जिंदगियां जाया होते देखते हो कि गाली दे जा रहे हैं पांच साल से, क्या किया तो गाली दी, और अपने आप को मतलब ऑफिशियल ट्रोल करते हैं। तो ये सब मतलब मुझे नहीं पसंद है। जो करें लोग उनको, उनको हो सकता है इस बात के पैसे मिलते हो, कई लोगों की नौकरी भी यही होती है। लेकिन इससे मेरे को इस बात से किस्सा याद आया, एक बार एक, एक एंकर हंट प्रोग्राम हुआ था किसी चैनल का, तो मैं वहाँ गया, मेरा फाइनल राउंड में पहुंच गया। तो जब मैं वहाँ पहुंचा तो दीपक चौरसिया थे, और दीपक चौरसिया ने मेरे से पूछा कि, आ, कि ये पीछे शादी हो रही है राहुल गांधी की, इसको जरा कवर करके दिखाइए। तो मैंने ये बोला, मैंने कहा सर यही तो होता है, ये ये क्यों करूं मैं कवर, <laughs> ये क्या बात है कि ऐसी हम क्यों शादियां कवर करें। इससे बड़ा झगड़ा हुआ। फिर मुझे ये बात, मैं लड़ तो आया, मेरा तो सिलेक्शन हुआ नहीं उस दिन, लेकिन मुझे लगा कि अगर मैं कहीं गलती से उसमें सेलेक्ट हो गया होता और ये होता, मैं इस, मुझे इस बात में बुराई नहीं कि आप शादी कवर कर रहे हो, ये कर रहे हो, लेकिन इस अप्रोच से प्रॉब्लम है कि आपको इसको बड़ा बना रहे हो। मुद्दा ये नहीं है ना, मुद्दा उससे और डीपर है, और उसको आप ये बोलते हो कि नहीं हम लोगों को ये देखना है, ये असली मुद्दे हैं देश के, वो गलत बात है। मुझे वहां पे जो एक तरीके का फ्रॉड होता है, और ये बहुत साल पहले की बात है, मुझे लगता है दस साल से ऊपर हो गया इस बात को, तो ये जो इस तरीके का फ्रॉड होता है कि आप, आप ये कोई काम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि लोगों को पसंद है। अरे लोगों से मतलब नहीं है ना, लोग वो इंपॉर्टेंट नहीं है वहां पे, लोग इंपॉर्टेंट है जब आप कोई कायदे का काम करो उससे लोगों की लाइफ चेंज हो। इसमें क्या है कि आप फीड किए जा रहे हो, फीड किए जा रहे हो किसी को।
सही बात। अच्छा, आप टीवी इंडस्ट्री से भी जुड़े हैं, फ़िल्म, टीवी इंडस्ट्री, फिल्मी राइटिंग, तो आपने तीनों तरह की राइटिंग की है।
हाँ।
आपने राइटिंग भी की है, टेलीविजन की जो राइटिंग होती है वो भी की है, और साहित्य तो खैर आप लेखन कर ही रहे हैं।
हम्म, हम्म।
तो इन तीनों में क्या फर्क देखते हैं आप?
मैं मुझे बस जो मैं जो किताब की राइटिंग है वो इस दुनिया में इकलौती ऐसी जगह है जो जहाँ पे आपकी कोई गर्दन नहीं पकड़ता। वो सबसे डेमोक्रेटिक स्पेस है, आपको जो लिखना है कोई सेंसर नहीं है करीब करीब इंडिया में, अनलेस की कोई आप ऐसी बात लिख दें कि आपको कोई आके मार जाए और किसी को ऐसा लिख दे वो। लेकिन नॉवल राइटिंग में कम से कम कोई भी ऐसा रिस्ट्रिक्शन नहीं है, वो फ्री फ्लो है। वो ऐसा है कि मतलब आपका अपना गल, गली का वो ग्राउंड है, अपने दोस्त हैं, अपनी बॉल है, अपना बैट है, खेलना है आपको, है ना। लेकिन जो टीवी और बाकी जगह की राइटिंग है वहाँ पे क्या है रिस्ट्रिक्शन कि मैदान आपका नहीं है, और वहाँ पे रिस्ट्रिक्शन ये है कि तीस फीट के अंदर ही मारना है, है ना, उससे ऊपर मारोगे तो आउट है जो। तो वो रिस्ट्रिक्शन वाइज ही फर्क है, बाकी तो वो विजुअल मीडियम और उसका है। तो मुझे लगता है कि आ, और वहाँ पे चूंकि डिमांड सप्लाई का भी है, तो वो है कि अब आपको आके आज बैटिंग करनी है, है ना। हो सकता है आपके पैर में दर्द हो, हो सकता है आज आपके हाथ से ही नशा ना चल रहा हो, हो सकता है आज आपका मूड ना हो, लेकिन वहाँ पे वो डिमांड सप्लाई का चूंकि गेम है तो आपको वो करना है, चाहे आप अच्छा ना कर पाओ, लेकिन जरूरी है कि आप करते रहना है आपको। तो वो बहुत बेसिक फर्क है वहाँ पे वो डिमांड सप्लाई का। और इसी वजह से वो बाकी राइटिंग हर कोई नहीं कर पाता। जैसे जो थोड़ा फ्री स्पिरिटेड लोग होते हैं वो इसीलिए टीवी नहीं लिख पाते बहुत ज्यादा, क्योंकि वहाँ पे ना वो डेली वो नौकरी की तरीके से है कि जहाँ पे आप एक लगातार एक नौकरी कर रहे हो और आपको कल एपिसोड जाना है और आज लिख के देना है उस तरीके का। तो मेरा बहुत डायरेक्टली वैसा एक्सपीरियंस नहीं रहा है, पर चूंकि चैनल में मैं रहा था तो वो मैंने देखा है कि किस तरीके का प्रेशर होता है और किस तरीके से वहाँ पे चीजें होती हैं।
मेरा तो खैर डायरेक्टली भी था, तो जिस वजह से हाँ, मैं मैं बहुत परेशान हुआ।
हाँ, आपका तो खैर है ही है। और आप लोगों का तो और, और, और आप तो लाइव टीवी में तो लिखना तो और भी मुश्किल काम है ना। मैच कल तो होगा नहीं, वो तो हो रहा है, आपको तुरंत क्रिएट करना है, तो वो और भी है।
हाँ। वो तो वो बड़ा
यहाँ तो सीरियल फिर भी शुरू है। नहीं नहीं करेक्ट। हाँ, तो वो प्रेशर का ही खेल है मतलब।
बड़ा दर्दनाक।
हाँ, वो और और एक चीज ये भी देखो ना कि हमेशा जो चीज जितने समय में आप क्रिएट करते हो ना वो उतनी लंबी भी चलती है।
<laughs>
जैसे अखबार के लिए जब आप लिख रहे होते हो तो उसकी ट्रेजेडी क्या है अखबार की सारी राइटिंग की, कि रेयरली वो चीज ऐसी होती है जो दस साल बाद काम आएगी, उसकी वैल्यू एक दिन की है ना, है ना।
सही बात।
जो मैगजीन लिख रहे हो तो उसकी वैल्यू पंद्रह दिन की है, सात दिन की, ठीक है। कुछ एक आर्टिकल्स आप आगे भी कोट करते रहते हो, ऐसे इतने अच्छे लिखे जाते हैं, लेकिन वो यूनिवर्सल अपील बहुत कम लोग क्रिएट कर पाते हैं, मतलब बहुत बिरला राइटर है जो कर पाते हैं, और उस सेंस के साथ लोग लिखते भी नहीं है। सेम चीज फेसबुक की पोस्ट के साथ भी है, बहुत लोग लिखते हैं, बहुत मोमेंट्री लिखते हैं, वो खुद का लिखा हुआ आज से छह महीने बाद रेलेवेंट नहीं रहेगा, ऐसे लिखते हैं। वो एक यूनिवर्सल थीम के साथ ही लिखना चाहिए।
अच्छा,
हाँ।
जैसे मैं एक चीज और महसूस करता हूँ, मैं अपना पर्सनल वो बता रहा हूँ आपको कि जैसे मैं कहीं महसूस करता हूँ कि बाजारवाद कहीं बड़ा हावी हो रहा है, वो चाहे हर जगह साहित्य में भी वही चीज हो रही है कि बाजारवादी जो चीजें हैं वो लिखते समय भी लोगों के दिमाग में आ रहा है कि यार ये चीज क्लिक करेगी, ऐसा लिख दो, पंच लाइन होनी चाहिए, अरे यार मैं भी कुछ लिख रहा हूँ तो यार यार इसमें पंचेस की कमी है, पंचेस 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 ये सब सुनते रहो तो लगता है कि यार ये साहित्य में बाजारवाद का जो प्रभाव है उसको आप किस तरह से देखते हैं?
हम्म हम्म। हम्म।
नहीं पता नहीं, मैं ना इसको अपॉर्चुनिटी की तरीके से देखता हूँ कि जैसे जब जब बाजार आएगा ना तो हमेशा अगर आप विद इन लिमिट, जैसे मेरे बहुत सारे जैसे मेरे शैली जी नाम के एक लिरिसिस्ट हैं जिन्होंने मनमर्जियाँ के गाने लिखे, उड़ता पंजाब के लिखे और देवड़ी में लिखे, परदेसी वाला जो गाना लिखा। मुझे लगता है ना देखो वहाँ तो बिल्कुल कमर्शियल राइटिंग है ना, lyrics writing is the most commercial writing, जहाँ पे आपको धुन फिट करानी है, जहाँ पे लोगों को नचाना भी है उसी धुन पे और सब कुछ है, लेकिन आप विद इन दैट लिमिट भी अच्छा काम कर सकते हो। ये बहुत बड़ी बात है। आपको ना उसको एज अ चैलेंज लेना चाहिए, मेरे को जो लगता है कि क्योंकि आप ये देखो ना जब बाजार आएगा तो वो ये मौका भी देगा ना कि आप जो नॉर्मल अर्निंग थी उससे बहुत ज्यादा कमा सकते हो। आप एज अ रिस्पेक्टेबल अर्निंग की तरीके से भी उसको देख सकते हो ना कि जहाँ पे आप अदरवाइज जो बहुत सारे पिछले पंद्रह साल बीस साल पुराने बहुत सारे ऐसे राइटर हैं, हम लोग रेयरली सुनते हैं ना कोई फुल टाइम राइटर होगा, इसी वजह से सुनते हैं ना, क्योंकि उस समय एक तो बाजार भी नहीं था शायद ऐसा, और उन्होंने कोई एक बैंक की नौकरी की और वो लिखते भी थे। आप ये सोचो ना कि मतलब ये कितनी बड़ी ट्रेजेडी है कि जो अगर वो बैंक की नौकरी नहीं करनी पड़ती अगर उनको, तो कितना कुछ अच्छा क्रिएट हुआ होता। वो मिस भी तो हो गया ना रोज की दस घंटे आठ घंटे की नौकरी में। तो बाजार वो स्कोप भी देता है ना कि जो आपको ठीक बात कहनी है वो आप उसी लिमिट में कह डालो, है ना। और एक पॉइंट के बाद जब आप वो स्टैब्लिश कर लोगे अपने आप को तो आप अपनी बात कह ही देते हो ना। जैसे एक बड़ा पुराना किस्सा है वो राही साहब या ये कमलेश्वर, कमलेश्वर के इंटरव्यू में मैंने सुना था। कमलेश्वर ने मुझे लगता है निन्यानवे के आसपास फिल्में लिखी थी और आंधी और दुनिया भर की तमाम अच्छी फिल्में, बड़ी फिल्में लिखी बहुत सारी उन्होंने। तो कमलेश्वर ने बोला कि ना मैं एक फिल्म को इस तरीके से नहीं देखता कि यहाँ पे बाजारवाद है या कोई ऐसी चीज है कि मुझे रिस्ट्रिक्शन है या वो है। मैं ये देखता हूँ कि उस सत्तर पचहत्तर सीन में मैं छह सात सीन ऐसे डाल देता हूँ कि नहीं डाल देता हूँ जो मुझे सही में लिखने थे, जो मुझे बात कन्वे करनी थी, और जो बात मुझे कन्वे करनी थी और वो बड़े स्केल पे अगर कन्वे हो रही है तो मेरे लिए वो अपॉर्चुनिटी है ना। जो छह सीन पकड़ रहा है वो ज्यादा भी पकड़ेगा, उसमें चेंज भी आएगा, जो आदमी वो चीज पकड़ पाएगा। तो उसको ऐसे देखना चाहिए कि आप ज्यादा लोगों तक बाजार आपको पहुंचाता है और हम जो बाजार पहुंचाता है उसको एज अ अपॉर्चुनिटी लेना चाहिए, जो मुझे लगता है अप्रोच, अनलेस कि आपकी बिल्कुल आत्मा वो कोई ताक पे रख के आपसे करवाए काम।
अच्छा थोड़ा सा आ, सवाल लेते हैं। आ, जो मैंने आपसे पहली बार भी जब हम लोगों ने इंटरव्यू किया था उसमें तो उस पर पूछा था बनारस के बारे में।
हाँ हाँ। हाँ। हाँ।
बनारस एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसका आपके चेहरे पे मुस्कान खिल जाती है। तो ये बनारस आपकी कहानियों में बड़ा रचा बसा सा है, तो बनारस से अपने कनेक्शन के बारे में, इस इश्क के बारे में थोड़ा बताइए हमें।
हम्म। तो इस बार पहली बार ये किताब है जिसमें बनारस का कोई जिक्र नहीं है। जो Ibnebatuti है इसमें बनारस नहीं है कहीं से, देखता हूँ बनाना ही बनारस नहीं है।
<laughs> अच्छा।
हाँ, तो बनारस में एक्चुअली मैं गलती से पैदा हुआ था, तो वो पैदा हुआ था तो आपको एक नेचुरली एक जहाँ पे आप पैदा होते हैं तो उस जगह से कनेक्शन तो हो ही जाता है, है ना? कहीं ना कहीं वो ऐसी चीज़ हो जाती है कि आप वो वो एक तरीके से आपकी जड़ बन गई, है ना, कि यहीं से आप उगे, यहीं से आप, आप एक तरीके से आगे गए उसको, तो वो चीज़ हमेशा रही उसमें। और दूसरे बनारस में ना जो मिस्ट्री है ना उस शहर में, जैसे आप आठ दिन रह के आओ बनारस में, जो लोग बाहर के हैं, जो लोग शायद सुन रहे होंगे बाहर से, आप रह के आओ तो आप कभी ये नहीं कह सकते कि आप जानते हो इस शहर को, है ना। ये क्लेम करने वाले बहुत कम लोग हैं, क्योंकि वहां पे और हर चीज बहुत मैजिकल है, जैसे कि चाहे वो मरना हो उसको भी हम सेलिब्रेट करते हैं। जो मुझे बनारस की सबसे अच्छी बात लगती है ना, बहुत लाइफ के जैसा है कि वहीं पे जहाँ पे लाश जल रही होती है उससे आधे किलोमीटर अंदर प्रोस्टिट्यूशन भी हो रहा होता है, है ना। वहां से 500 मीटर के अंदर दुनिया का सबसे अच्छा नशा भी मिल रहा होता है। ये जो मिस्ट्री है ना बनारस की, जो ये ये मतलब जैसे, और बनारस इसको लेके अपोलॉजेटिक नहीं है, माफी नहीं मांगता आपसे, वो कहता है ऐसा ही हूं मैं, मुझे ऐसे ही एक्सेप्ट करो। जो नेचुरल वो है, जो बेसिक इंस्टिंक्ट है जीवन के, उनको और एक्सट्रीम पे, चाहे पैदा होना हो चाहे मरना हो, उसको वो वैसे ही एक्सेप्ट करता है। और ऐसा जैसे ना वही नहीं कि लठ मार के कि मैं ऐसा ही हूँ, और यही चीज बनारस को खूबसूरत बनाती है कि वो वैसा ही, क्योंकि हर शहर ना जब वो डेवलप होता है ना तो वो वो नहीं रहता जिसकी वजह से उसको डेवलप किया जा रहा था, है ना। वो वो चीज छोड़ देता है। तो बनारस के अंदर ये है कि वो छोड़ता नहीं है उसको। उसमें जैसे आ, आ, आप लखनऊ आओ तो लखनऊ में जो मेरे बहुत पुराने दोस्त हैं, अब लखनऊ वो कहते हैं ना, अब लखनऊ में वो बात नहीं रही। वो बात ढूंढने के लिए आपको केवल पुराने लखनऊ जाना पड़ता है, जो हमेशा हजरतगंज में भी थी शायद वो थी, लेकिन बनारस में कम से कम घाट वाले हिस्से में उसमें वो नहीं है ऐसा। आप कितना भी कर लो, लेकिन वो जो एक अपने एग्जिस्टेंस को लेके जो कूलनेस है ना, वो बनारस से ज्यादा कहीं नहीं है। मतलब आप आप अगर एक चीज बनारस से सीख सकते हो तो ये सीख सकते हो, और दुनिया के सब रूप में आपको एक्सेप्टेड हो, तो वो मुझे बड़ा अच्छा लगता है कि और दूसरे वहां पे जो मरने को सेलिब्रेट किया जाता है, जो मरकर्णिका पे हम लोग की बहुत लंबी बात है, उसका वीडियो भी आप शेयर कर दीजिएगा इसके बाद। तो तो मुझे लगता है कि वो वो वैसा कोई शहर नहीं है ना ऐसा कि जो आपसे माफी नहीं मांग रहा, कह रहा है कि यार ठीक है, एक्सेप्ट करना है तो करो, नहीं तो जाओ बाढ़ में।
जी। <laughs> सही बात है। अच्छा सर, अब एक बड़ी उस पे सवाल लेता हूँ आपका कि आपके पास आपकी भी बुक है Ibnebatuti?
अरे यार बुक तो मतलब लानी पड़ेगी, दूसरे कमरे में है वो।
नहीं, कोई बात कोई बात कोई बात नहीं।
हाँ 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 हाँ।
आ, मैं बस जिक्र करने वाला था आपके बुक के कवर्स की, जिन्होंने नहीं देखा है आप लोग प्लीज।
अच्छा हाँ, नहीं मैं एक मिनट ले आता हूँ, मैं ए, एक सेकंड ही लगेगा मेरे को, मैं ले ही आता हूँ क्योंकि वो इम्पोर्टेंट है ना।
हाँ।
एक सेकंड दीजिए मेरे को।
तो मैं इनके बुक के कवर की बात कर रहा हूँ। आप लोगों ने जिन्होंने नहीं अब तक पढ़ा है, प्लीज आप इनके बुक्स को ऑर्डर कीजिए। और Ibnebatuti और बाकी बुक्स के कवर भी इनके बड़े इंटरेस्टिंग हैं, तो आप लोग सर्च कर सकते हैं गूगल पे नॉर्मली दिव्य प्रकाश की किताबों के बारे में, तो इसके आपको बुक कवर मिल जाएंगे। और अगला सवाल मेरे कवर से रिलेटेड है, तो एक बार ये कवर दिखा दीजिए।
हम्म ये दिख रहा है सही?
हाँ, और, और हाँ, थोड़ा सा करीब, थोड़ा सा डाउन करिए, थोड़ा बहुत चमक रहा है वो। हाँ, अभी सही आ रहा है।
नहीं, अभी भी सही नहीं दिख रहा मेरे ख्याल में।
हाँ हाँ हाँ, ये सही है, बस कैमरे के सामने ले आइए।
आ, एक हाँ।
हाँ, तो अब अगला सवाल जो है मेरा वो कवर से रिलेटेड है <laughs> कि आपकी जो किताबें हैं जितनी भी, तो कहते हैं ना एक कहावत है कि डोंट जज the book by its cover, तो लेकिन आपकी जो किताबों के कवर्स हैं वो बड़े इंटरेस्टिंग हैं पहली चीज तो, और बड़े अर्थपूर्ण हैं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे कहानियों में जो चल रहा है बिल्कुल वैसे ही वो कवर में मिलेगा आपको, ऐसा नहीं कि पैकेजिंग कुछ आया और अंदर कुछ और माल निकल रहा है, ऐसा नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
तो ऐसे में जो है आपके जो बुक कवर डिजाइन करती हैं गरिमा शुक्ला, तो मैंने उनका इंटरव्यू किया था कुछ समय पहले, और उनसे भी मैंने यही सवाल पूछा था कि दिव्य की किताबों के आप कवर डिजाइन कर कैसे करती हैं, क्या करती हैं, तो उनका जवाब था।
हम्म हम्म हम्म।
अब आपका मैं एंगल जानना चाहता हूँ इसमें कि वो मुझे
नहीं, उनका जवाब क्या था पहले मैं देख लूं, कहीं पता अलग एंगल पे हम बना रहे हो।
<laughs> नहीं नहीं, आप पहले अपना बताइए।
गरिमा ने क्या बोला? मैंने गरिमा को हमेशा, हाँ बताइए बताइए बताइए।
गरिमा ने ये कहा था कि देखिए, गरिमा, गरिमा का ये था उसमें कि आ, मुझे नहीं पता कि दिव्य मुझे क्यों बार बार रिपीट करते हैं आ, इसके लिए, सेम चीज के लिए, लेकिन ये है कि हमारी उनकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी है और वो जो चाहते हैं मैं कोशिश करती हूँ कि मैं पूरी तरीके से सेम धरातल पे आके हम लोग सोच सकें और उस हिसाब से मैं आ, वो कर सकूं।
हाँ हाँ। हाँ। हम्म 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 हम्म।
तो ये था मेरा सवाल उससे ये था कि आपको क्यों बार बार रिपीट, मतलब आपने कई सारे कवर्स उसी ने डिजाइन किए हैं, तो मैंने पूछा उनसे कि भाई क्यों आप
हाँ नहीं नहीं तो वैसे नहीं नहीं तो वैसे भी देखो तो बहुत बेसिक रूल है क्रिकेट का ना कि विनिंग टीम चेंज नहीं करनी चाहिए कभी भी।
<laughs>
तो नहीं तो दूसरे गरिमा के साथ क्या है ना, चूंकि गरिमा नॉर्मली बुक कवर नहीं डिजाइन करती वो बाकी हजार चीजें करती हैं, तो मुझे लगता है ना कि हिंदी किताबों को उस फ्रेश नजर से देखने की जरूरत थी।
हम्म
आ, और वो तो जब मैंने उन्हें पहला कवर बनाया था तब वो केवल टी शर्ट डिजाइन करती थी, और जब वो ई स्पर्श के लिए और उसमें, और तब भी वो बहुत अच्छा कवर लगा था मुझे। और मैं हमेशा गरिमा को एक ही ब्रीफ देता हूँ कि अगर टेबल पे पचास किताबें पड़ी हैं तो इस किताब का कवर ऐसा होना चाहिए कि आदमी उससे किताब उठा ले, बाकी वो पन्ना पलटेगा उसके बाद की जिम्मेदारी मेरी है कि कैसे रोकना है किसी को, लेकिन वो उठा ले ऐसा कवर बना दो, ऐसा कलर होना चाहिए, ऐसा वो होना चाहिए।
हम्म
इनफैक्ट मेरे को एक कवर पसंद नहीं है, बाद में मुझे लगता है पसंद नहीं है, जो सबसे ज्यादा चलती है किताब Musafir Cafe का, क्योंकि उसमें बहुत ज्यादा एलिमेंट है और वो मेरी गलती है क्योंकि मैंने उसमें ज्यादा ही वो गरिमा जो बोल रही थी उसको माना नहीं बात, मैंने कहा नहीं तुम जैसे मैं बोल रहा हूँ वैसे करो, और मुझे लगता है वो सबसे खराब कवर है मेरे हिसाब से। लेकिन अगर आप पास से देखोगे तो बहुत अच्छा कवर है, लेकिन दूर से देखने पे कुछ पता नहीं चलता उसमें, तो, तो, तो वो है। और दूसरे गरिमा बहुत उस उनका कलर का जो सेंस है कि प्रिंट होके कैसा दिखेगा, बहुत कम लोगों में होता है कि वो प्रिंट होके कैसा दिखेगा। तो जैसे मैं कई बार बोला अरे ये हल्का लग रहा है, कहते नहीं ये प्रिंट होके अच्छा लगेगा, और हमेशा वैसे ही होता है। तो वो एक्सपर्ट है उसकी। और मेरे बच्चे ने भी एक क्लास की थी गरिमा से और वो डूडल बनाने लगा है, अभी चार साढ़े चार साल का है वो, और मेरे को बड़ा अच्छा लगता है कि मतलब मैं तो नहीं सीख पाया, लेकिन कम से कम उनका ये कॉन्ट्रीब्यूशन है।
हाँ।
कोई बोल रहा है कवर दिख, दिखा दीजिए, कवर एक बार फिर से दिखा देता हूँ मैं।
हाँ बिल्कुल दिखा
हम्म,
हाँ अभी अभी क्लियर दिख रहा है।
हम्म।
और इसमें वो तीन फेजेस भी दिख रहे हैं ना स्त्री के।
हाँ हाँ हाँ, जो जो कहानी में है।
आ, कहानी में जो है कि वो दिख रहा है कि भाई
इनफैक्ट वो हाँ गरिमा वो भी बहुत अच्छा यूज करती हैं, जो ये पीछे ना एलिमेंट्स है ना, जो ये देखिए, अब इसकी जरूरत नहीं है बट वो एलिमेंट्स मिस ना हो इसलिए वो यूज होते हैं।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
मतलब ये एलिमेंट के अलग से इसका और भी कवर के कई सारे वर्जन थे। हम लोग जो रिजेक्टेड कवर होते हैं वो भी कम से कम दस बारह हो गए होंगे अब तक तो।
अच्छा अच्छा।
हम्म
हाँ तो <coughs> अब जैसे गरिमा के साथ आपके साथ एक अच्छी चीज लगी जो मुझे उन, उन्होंने भी बोली थी कि जैसे आप अगर किसी के साथ आपकी ट्यूनिंग बनती है, किसी के साथ संबंध बनते हैं, तो आप उनको लंबा लेके चलते हैं। ऐसा नहीं है कि बस आ, काम हो गया और फिर उसके बाद tata bye bye.
हम्म
Professional life में ऐसा होता है और ये बुरा भी नहीं है, बहुत सारे लोग करते भी हैं ऐसा कि भाई आपसे काम हो गया, काम तक रहेंगे, उसके बाद किनारे हो जाएँगे।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन आपके साथ अच्छी चीज है कि आप एक फैमिली की तरह जुड़ जाते हैं। और सेम चीज है आपके प्रकाशक के साथ कि जो आपके प्रकाशक हैं हिंदी युग्म, आपकी लगभग सारी किताबें वो हिंदी युग्म से ही आई हैं अगर मैं गलत नहीं हूँ तो।
हम्म हम्म हाँ सारी, यस।
हाँ, तो आपकी जो ये आपका और आपके प्रकाशक का, हिंदी युग्म वालों का, आप लोगों का ट्यूनिंग कैसी है और इतने सालों तक आप निभा रहे हैं, तो अभी भी क्या मतलब वो बहस वहस होती है कि नहीं ये हटाओ, ये जोड़ो, ये करो, वो सब?
हम्म। नहीं नहीं, वो तो बहुत होती है। नहीं, वो बहुत लोगों को ये इंप्रेशन है। मैं, आप ये मानोगे नहीं, मैं जब किताब भेजता हूँ उसके बाद से छः महीने लगते हैं उसको सही करने में मुझे, और वो हमेशा बहुत छोटी छोटी चीज़ का वहाँ से आएगा। और मैं इस बात की बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ कि कोई इतना इन्वॉल्व होकर ये काम कर रहा है क्यों। और कई सारे जो नए राइटर्स जो आते हैं वो एक गलती बहुत बेसिक करते हैं कि वो भरोसा नहीं करते पब्लिशर पे, है ना। उनको ये लगता है कि हमें ही सब सही पता है, इनको क्या पता है। तो इस मामले में जैसे मैं शैलेश को October Junction जो किताब थी मैंने फरवरी 2018 में भेजी थी और वो किताब छप के आई है जनवरी 2019 में। आठ महीने दस महीने उनके पास वो पड़ी रही, उस पर काम होता रहा, ये करवाओ वो चल चेंज करो। तो वो मुझे लगता है क्योंकि वो एक तरीके से ना फिल्म के डायरेक्टर की तरह होते हैं, जो उनको वो सेंस भी होता है क्योंकि वो ज़्यादा किताबें पढ़ रहे होते हैं, क्या चल रहा होता है क्या नहीं। वो मैं भरोसा करता हूँ पूरी तरीके से। और नॉर्मली भी पब्लिशर्स को करना चाहिए। जैसे हिंदी में एक वो भी इमेज थी ना कि पब्लिशर पैसे मारता है और वो क्रेडिट नहीं देता या एक तरीके से आपको दस जगह आपकी किताबें नहीं भेजता, तो वो मेरी शिकायत नहीं थी। और वो हिंदी में मुझे लगता है कि अ, सभी राइटर्स के लेके जिनकी भी उन्होंने किताब अपने मन से छापी है, उन पे बहुत मेहनत करवाई है राइटर से। मतलब कई सारी किताब के एंड पे तीन तीन महीने मैंने और भी लोगों का देखा है कि अरे क्या हुआ, तो अभी शैलेश ने एंड फाइनल नहीं किया है। तो ऐसा होता है इस तरीके। और ये मुझे अच्छी लगती है चीज़ की कोई इतना इन्वॉल्व है, ऐसा नहीं है मतलब बावजूद इसके कि मैंने चार पांच किताबें लिख दी और मैं अभी भी ये श्योर नहीं हूँ कि मैं अगली जो किताब भेजूंगा तो वो तैयार ही हो जाएंगे छापने के लिए, ऐसा नहीं है बिल्कुल भी।
हम्म, सही बात है। और ये एक अच्छा रिश्ता होता है, मतलब जहाँ पर
और ये हाँ, और ये प्रोफेशनल रिश्ता है कि जहाँ पे ये बिल्कुल नहीं चलता है कि मेरी पांच किताबें मैंने पांच चार बेस्ट सेलर दी हैं क्या हुआ है, तो ये कोई बैगेज नहीं काउंट करते हो।
हाँ।
तो ये बहुत अच्छी बात है। और ये बहुत हिंदी में बहुत नया है ये, ऐसा होता नहीं यहाँ पे, क्योंकि वो हिंदी में वो, वो कहावत चलती है ना कि हिंदी में वो मनोहर श्याम जोशी ने कहा था ना कि हिंदी में पैर दबवाने के लिए पीठ, पीठ ठुकवाने के लिए पैर दबाने पड़ते हैं, तो यहाँ पे वो कल्चर नहीं है इस मामले में, नया कल्चर है हिंदी के लिए।
तो अभी तो ये आपका जो ऑडिबल सीरीज है, जिससे कि अब धीरे धीरे कविताओं के मतलब कहानियों के ऑडियोज भी आ रहे हैं पूरे, आप लोग उसको सुन भी सकते हैं।
हम्म हम्म
तो आपके भी जैसे पिया मिलन चौक है, ऑडिबल है पूरा, तो ये ये किसकी शुरुआत थी, मतलब पहल किसकी है?
हम्म हम्म।
क्योंकि बहुत ही अच्छी पहल है, मतलब बहुत सारे लोग केवल सुनना चाह रहे हैं पसंद।
नहीं, हाँ हाँ, नहीं नहीं, वो ऑडिबल तो बहुत पुराना है, मुझे लगता है नाइन्टीज में ऑडिबल जिन्होंने बनाया था, जो उनके फाउंडर है, उन्होंने किया था। बाद में अमेजोन ने ऑडिबल को खरीद लिया था। तो ये बहुत पहले से किसी का ये आइडिया था कि दुनिया में किताबों को ऑडियो फॉर्मेट में होना चाहिए।
अच्छा।
बहुत ही नोबल आइडिया है कि आप किताब चलते फिरते नहीं पढ़ने का समय तो आप चलते फिरते पढ़ सकते हो। जैसे ना आदमी को नॉलेज सीकिंग होती है कि हम जान जाएं इस चीज़ को, जैसे हिंदुस्तानियों में तो खास करके बहुत ज़्यादा इसलिए होती है, नहीं निकल रहे हैं और कोई चार लोग बैठ के बात कर रहे हैं तो ये आदमी कान लगा लेता है कि ससुर बोल क्या रहे हैं, है ना। हम लोग के अंदर वो इंफॉर्मेशन सीकिंग बहुत ज़्यादा है, है ना। तो ऑडिबल उस मामले में बड़ी बिल्कुल राइट कॉर्ड पे हिट करती है कि लोग जानना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं, क्योंकि सुनने का जो एक्सपीरियंस है ना वो अपने आप में ऐसा हो जाता है कि ये सही में हुआ है हमारे साथ। तो वो चीज़ था। और हमारे यहाँ ओरल स्टोरी टेलिंग का भी ट्रेडिशन था। तो यहाँ पे जब इंडिया में उन्होंने लॉन्च किया तो उन्होंने एक फ्री ऐप लॉन्च किया ऑडिबल सुनो नाम का, क्योंकि उनको लगा मास मार्केट यहाँ पे कर सकते हैं। और उसमें फिर ओरिजिनल सीरीज मैंने कहानियाँ की लिखी थी और उसमें बहुत सारे प्रोजेक्ट और भी एक अगला प्रोजेक्ट मैंने कर लिया है, उसकी रिकॉर्डिंग बस बाकी है, तो वो आने वाला है और अभी उसके बारे में डिस्क्लोज नहीं कर सकता मैं, आ, लेकिन मुझे लगता है विद इन, अभी आज अगस्त चल रहा है, सितंबर एंड तक वो आ जाएगा प्रोजेक्ट, मुझे लगता है, जो मैं देख रहा हूँ जैसे उसको। तो वो नई कहानियाँ हैं नई, और मेरे लिए राकेश कायस्थ जी ने लिखी हैं कुछ उसमें कहानियाँ, और करीब, हाँ मतलब ऐसा है, तो मैं इससे ज़्यादा तो बता नहीं सकता कि क्या है, लेकिन उस पर अलग से लाइव करेंगे कि क्या रहेगा।
अच्छा। हाँ ठीक है, ठीक है। हाँ, अच्छा है।
हाँ, तो हम तीनों लोग करेंगे लाइव उसमें।
हाँ ठीक है। आ, राकेश जी के आ, मैं राकेश जी से अपना पर्सनल वो बताऊं तो मैंने उनके अंडर में दो ढाई साल काम किया है और मुझे जो एक सबसे अच्छी चीज लगती है उनके अंदर वो है कि उनका सटायर जो है ना, मतलब मैं उनको कई बार मैंने मैंने उनको नहीं बोला है कभी कि उनका जो सटायर
हाँ। हम्म। वो
थोड़ा नेट का इशू हुआ था शायद।
हाँ, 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 हाँ।
हाँ तो ये जो इनका जो का लेवल है वो मतलब शरद जोशी और हरिशंकर परसाई के लेवल का है मतलब वो अद्भुत ही है पूरा।
बहुत अच्छा। बहुत अच्छा है। नहीं, मुझे लगता है मेरे को कोई भी पूछता है नहीं, नहीं मुझे कोई भी पूछता है कि सर ये सटायर मैं लिख, लिखता हूँ, तो मैं उसको हमेशा पूछता हूँ कि तुमने राकेश कायस्थ को पढ़ा है?
तो बड़ा इंतज़ार रहेगा।
तो अगर नहीं पढ़ा है तो तुम क्या सटायर लिखते हो? मतलब जैसे वैसे ही है ना कि जैसे ये हो सकता है कि कई लोगों को बुरा लग जाए कि वो शरद जोशी और आप उनसे कंपेयर करो, बट मेरे को लगता है कुछ चीजें वो इतनी कमाल करते हैं और वो एज अ पर्सन भी मतलब इतने मजेदार आदमी है, कोई चीज बात करो तो कोई ना कोई कहानी होती है उनके पास, तो बहुत मजेदार। हम लोग तो स्टार में नौकरी करने का यही फायदा हुआ मेरे को कि बैठ के नीचे चाय की दुकान पे हम लोग घंटों बैठ के दुनिया भर की हम लोग बात कर पाए, और वो बहुत लर्निंग भी रही मेरी, और बहुत कुछ, बहुत एल्डरली है ना, बिल्कुल बड़े भाई वाला वाइब है उनका, और वैसी बहुत इज्जत से बात, और मैं भी बहुत चीजें उनसे, बहुत मेरी भी लड़ाई होती है, ऐसी बात नहीं है कि नहीं सर ये मजा नहीं आ रहा, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा, तो लेकिन बोलेंगे और खुद भी बोलेंगे, बोलेंगे नहीं यार ये ऐसे ही है, फिर रात थोड़ी देर बाद फिर रात में आएगा बारह बजे फोन कि नहीं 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 आप सही कह रहे थे।
हाँ सही बात।
तो ये सब बहुत कहाँ है राइटर्स में, खास करके सीनियर राइटर्स में नहीं है, और बहुत कम लोगों को पता है उन्होंने मूवर्स एंड शेकर्स लिखा है और वैसा एक समय पे लिखा था। सही।
अच्छा ये पीयूष श्रीवास्तव जी कह रहे हैं कि एक बार इकरा वाली कहानी सुना
यार कहानी नहीं यार, अभी सो के उठाऊं <laughs> कहानी नहीं, कहानी आप वीडियो वीडियो का लिंक डाल दूंगा मैं, कहानी अब नहीं हो पाएगा इसमें, वो लाइव में ना फील नहीं आती, उसमें लोग चाहिए होते हैं, वो उसमें जो हाँ वो जब तक लोग सुन के वाह वाह ना कर रहे हो तब तक मजा नहीं आता।
<laughs> हाँ ठीक है। सही बात है सही बात।
हालांकि वो मेरी फेवरेट कहानी है, बट फिर भी।
अच्छा। अच्छा जाते जाते बस एक सवाल आखिरी कि जो नए राइटर्स हैं जो लिख रहे हैं अभी लिखना शुरू किया मतलब वो बीस पच्चीस साल की जो एक तीस साल तक के जो युवा लेखक हैं जिन्होंने शुरुआत की है और उनको बस जब आप स्टार्टिंग में रहते हो ना बड़ा आपके दिमाग में बड़े तरह के संदेह रहते हैं बड़ी तरीके के सवाल रहते हैं कि यार कैसे होगा क्या होगा कैसे लिखूं क्या लिखूं और फिर ये आएगा कैसे कैसे प्रकाशक तक पहुंचूं वगैरह वगैरह।
हम्म हम्म हम्म
तो जो नए लेखक लिख रहे हैं उनके लिए आप क्या सलाह देना चाहेंगे?
उनको मैं यही, जो नए लोग हैं मैं उनको यही बस बोलूँगा कि राइटिंग जो है ये कोई टैलेंट का मसला नहीं है। राइटिंग जो है ना ये जो टैलेंट है वो आखिरी चीज़ चाहिए राइटिंग के लिए। जो राइटिंग के लिए जो पहली चीज़ रिक्वायरमेंट है वो है पेशेंस, धैर्य। और धैर्य बहुत ज़रूरी है, इसलिए नहीं क्योंकि आप जब कई सारे लोगों को मैं देखता हूँ कि एक वो कुछ एक पैराग्राफ लिखेंगे और तुरंत नीचे डाल देंगे मेरी लिखी हुई लिखी जा रही किताब का एक अंश। ये वैसे ही है ना, जैसे कि अगर आपसे कोई बोले अरे यार ये बड़ा अच्छा ना, ये पनीर की सब्जी बना दो या कटहल की सब्जी बना दो, है ना, या नॉनवेज में जैसे जैसे ज़्यादा समय लगता है तो कि आप चिकन बना रहे हो या कुछ भी, ऐसे मान लेते हैं कटहल ले लेते हैं, बीच का हो जाएगा, वेज वालों का चिकन हो जाएगा और <laughs> तो तो तो, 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 तो आप कैसे कोई आप कटहल की सब्जी बना रहे हो तो कटहल की सब्जी बनाने में कोई ऐसा एक मोमेंट आता है क्या कि आप थोड़ा सा बना के बोलो कि नहीं लाओ ये थोड़ा सा देख लो, है ना, बाकी सब्जी तो बनी अभी बनी नहीं है, लेकिन ये थोड़ा सा हिस्सा ये रहा सब्जी का, चख लो, ये कैसा लग रहा है, है ना, वो कभी फील नहीं आएगा। और इस बात को लोगों को समझ नहीं आता कि जब तक कोई चीज पूरी ना हो जाए उसको शेयर नहीं करते, है ना। जब तक वो एक चीज जो मुझे बहुत कमी लगती है कि इसीलिए बहुत ज्यादा लोग पोएम्स लिखने लिखते हैं, कहानियां नहीं लिखते या वो नहीं लिखते, क्योंकि उनको लगता है कि नहीं यार ये तो ईजी है, एक बार में बैठा एक बार में पूरी हो गई। और जैसे जो दूसरी बात यह है कि अगर आप सही में किसी से जेन्युइन फीडबैक चाहते हो तो आप किसी को इंस्टाग्राम या फेसबुक का लिंक मत भेजो उस कविता का। वो जो चीज़ आपने पोस्ट कर दी हो तो खत्म हो गई ना। अभी आप कभी तो ऐसा होगा नहीं कि आप जाके उसको चेंज करोगे, मान लो कोई जेन्युइन फीडबैक दे भी, तो आप अगर फीडबैक सही में चाहिए तो उसको कहीं डालने से पहले आप किसी से लो, पहली चीज। और दूसरे, आप कटहल जब की सब्जी जब पूरी बन जाए तब दुनिया से शायद शेयर करो। और तीसरा कि आप बहुत पढ़ो, उसके अलावा तो कोई उपाय है नहीं। मतलब इस दुनिया में कोई भी बड़ा राइटर या कोई भी राइटर बिना पढ़े तो बना नहीं है। तो आप जैसे बहुत सारे लोग उसका भी लॉजिक दे देते हैं मेरे को कि नहीं सर जब मैं पढ़ूंगा तो मेरी थिंकिंग इंपैक्ट हो जाएगी। इस दुनिया में जब से तुम पैदा हुए हो, ये दुनिया तुम्हें इतना इम्पैक्ट कर चुकी है कि थिंकिंग बहुत पीछे रह गई है ना उसके पीछे। तो वो आपको, आप अपने माहौल जो आप लिखते हो, अपने माहौल, आपकी अपब्रिंगिंग, आपके दोस्त, आपकी दुनिया, आपके एक्सपीरियंस से आता है। वो केवल इस वजह से नहीं आता कि तुमने एक किताब और पढ़ ली तो तुम्हारी थिंकिंग इंपैक्ट हो गई, तुम्हें हजार चीजें और भी है थिंकिंग इंपैक्ट करने के लिए। तो उससे नहीं डरना चाहिए कि थिंकिंग इंपैक्ट है, मतलब ये सबसे बड़ा फ्रॉड है, है ना। तो और उससे नहीं बचना चाहिए, क्योंकि आप एक अच्छी मोटी किताब भी पढ़ोगे ना तो आपको अलग हाई मिलेगा। आपको लगेगा कि जिस किताब को डेढ़ साल में आदमी ने लिखा, तुम तो तीन घंटे में पढ़ ले रहे हो या दो दिन में पढ़ ले रहे हो। आप ये देखो ना कि दो दिन में आप पढ़ ले रहे हो, इसीलिए उसमें डेढ़ साल लगे। अगर वो छह महीने में लिख देता तो आप दो दिन में खत्म नहीं कर पाते, वो मुश्किल होता उसको खत्म करना। वो मेहनत इसी बात की लगती है ना सारी कि आदमी जल्दी से जल्दी उसको पढ़वा ले जाए उसमें। <coughs> तो यही है, बाकी तो क्या है, बाकी तो देखिए, जिसको मैं एक चीज और बता जानता हूँ कि जो अच्छा राइटर होगा ना, उसको किसी Divya Prakash Dubey की राय की जरूरत नहीं है। <laughs> केवल अगर आपके अंदर इंटेंट है वो वो आप बन जाओगे, आपको रास्ता मिल जाएगा, कोई ना कोई आपको ऐसा मिल जाएगा। और ऐसे रास्ते की जरूरत है नहीं, सच पूछिए तो। uh, मैं तो एक चीज यहाँ पे एक बड़ी ईमानदारी से मैं बात बोल दूं, मेरा पर्सनल ये मेरा इंप्रेशन है कि जो आपके फेवरेट राइटर होते हैं ना, उनसे कभी नहीं मिलना चाहिए, क्योंकि फिर आपको ये लगता है कि ये भी तो उन्हीं चीजों में उलझे हुए हैं, ये तो वैसे ही बात कर रहे हैं जैसे हमारी जो समस्या है वो भी इनकी समस्याएं हैं, इनका भी मोबाइल की स्क्रीन टूटी है, इनको भी बनवानी है, इनको तो कुछ ऐसा नहीं दिख रहा जो किताबों में बात करते हैं। तो वो चीज़ मतलब उनको ह्यूमन की तरह नहीं देख पाते, हम उनको राइटर की तरह देखते हैं ना कि अरे इसने ये क्रिएट किया है, इसने ये तो इतनी बड़ी बड़ी बातें करते हैं, तो वो इसीलिए नहीं मिलना चाहिए उनसे। तो आप कोशिश करो कि ना मिलो, <laughs> मतलब अगर आपके जो कोई ऐसे हैं, और ऐसे कैजुअली मिलने की बात अलग, बस यही है। बाकी तो बाकी तो सब जो जो अच्छे राइटर होने के लिए गुण है वो गूगल पे भी अवेलेबल है, आदमी कर पाए तो कर पाए, नहीं तो कोई बात नहीं।
चलिए ठीक है सर, बहुत अच्छा लगा, बहुत ही अच्छा लगा आपसे आज बात करके।
नहीं बहुत
और मैं इंतजार कर रहा हूँ कि मेरी कॉपी आ जाए Ibnebatuti की।
नहीं नहीं बहुत मजा आया।
और एक्चुअली मैं गांव में बैठा हूँ, यहाँ पर डिलीवरी बड़ी लेट होती है और मैंने ऑर्डर कर रखा है इसको एक हफ्ते से, तो मैं इंतजार कर रहा हूँ।
हाँ हाँ हाँ। नहीं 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 कोई कोई बात नहीं कोई बात नहीं।
और मैंने गलती, मैंने एक गलती कर दी, गलती ये कर दी मैंने कि Ibnebatuti ऑर्डर कर दी, उसके बाद मालूम चला कि कॉम्बो भी आ गया है।
डन डन।
तो
हाँ हाँ आजकल कॉम्बो है जिसको लेना है वो गिफ्ट कर सकते हैं आप बर्थडे वर्डे पे लोगों को तो वो कॉम्बो हिसाब से बनाया गया है कि सस्ता पड़े सभी को।
हाँ, तो मैं मैं कॉम्बो भी ऑर्डर कर रहा हूँ कि किसी को बाकी जो बुक्स आपकी मेरे पास हैं वो मैं किसी को गिफ्ट भी कर सकूँ और जो नहीं है वो सब एक साथ आ जाएं।
डन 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 बहुत बढ़िया।
तो आप लोग भी आ, कर सकते हैं।
और
पीयूष, पीयूष जी का एक सवाल है, आपके फेवरेट राइटर कौन है?
मेरे फेवरेट राइटर है राही मासूम रजा और मनोहर श्याम जोशी। और अब क्यों है ये मैं नहीं बताऊंगा, वो हैं बस। <laughs> कटहल की सब्जी अच्छी लगती है तो लगती है, अब क्यों अच्छी लगती है नहीं पता। <laughs> आप उनके बारे में गूगल करें, बहुत बड़े राइटर हैं वो। और उन दोनों लोगों की किताबें, सारी किताबें जो भी अगर हिंदी में कम से कम इस देश में लिखना चाहता है तो मैं नहीं मानता कि वो बिना राही साहब को पढ़े या मनोहर श्याम जोशी को पढ़े हिंदी में लिखने की कोशिश उसको करनी चाहिए। इतने बड़े राइटर।
सही बात। चलिए सर, बहुत अच्छा लगा।
नहीं, बहुत बहुत धन्यवाद बुलाने के लिए और इतनी अच्छी बातचीत है। आप हमेशा नई बातें निकलवा लेते हो मेरे से।
<laughs> चलिए हम लोग फिर आप, मुझे इंतजार है सिर्फ अब एक चीज का, क्योंकि जो इतनी सारी बातचीत में मुझे जो सबसे वो लगा कि उत्सुकता है, जो राकेश कायस्थ जी और आपका जो एक ऑडिबल वाला है, उसका मुझे बहुत बेसब्री से इंतजार है, क्योंकि उनकी राइटिंग मैं जानता हूँ और आपकी भी मैं जानता हूँ कि किस तरीके से आप पढ़ते हैं, क्या आपकी किस्सा गोई है, तो बस मुझे उसका जल्द से जल्द इंतजार है।
हम्म, हम्म,
जैसे ही आए हम सभी को शेयर कीजिएगा, बताइएगा, हम लोग जरूर सुनेंगे।
बहुत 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 धन्यवाद।
और आपको आपकी इस नई किताब के लिए बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं।
धन्यवाद धन्यवाद।
ये किताब हर हाथों में पहुंचे, सबके पास पहुंचे, तो यही कामना है।
बहुत धन्यवाद। ये बहुत अच्छी दुआ है, आमीन। कई बार जब जबान पर सरस्वती जी होती हैं तो क्या पता पहुंच ही जाए।
हाँ,
तो बहुत बहुत धन्यवाद।
सही बात है, सही बात।
Bye bye. नमस्ते।
नमस्कार।